दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे B.A.1st yᴇᴀʀ के बारे में, B.A.1st yᴇᴀʀ के HindiSahitya के पेपर एक के बारे में, अर्थात Madhyakalinhindi काव्य के सौ प्रश्नों पर आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं विस्तार से। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो में बहुत ही मज़ा आएगा। HindiSahitya के लिए यह रामबाण वीडियो आप लोगों के समक्ष मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। इससे लगभग साठ परसेंट जो है क्वेश्चंस जो होंगे आपके एग्जाम में सीधे के सीधे फंसेंगे, यह बात आप ध्यान रखेंगे। जो बातें मैं जो है प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस पेपर में प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी को भी हमने इस, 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 इसमें क्या करा है, इंक्लूड करा है, यह बात भी आप ध्यान रखेंगे। तो इसमें लगभग दो हज़ार अठारह के, उन्नीस के और बीस के इन सभी छः वर्षों के प्रश्न पत्रों को हमने इसमें शामिल करा है, उनके प्रश्नों को शामिल करा है जो कि दो हज़ार इक्कीस में जिनकी आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, यह बात आप ध्यान रखेंगे। तो हमने उन प्रश्नों को इकट्ठा किया है जो लगातार पूछे जाते हैं, मतलब कि ऐसे प्रश्न जो कि सार्वभौमिक होते हैं, यूनिवर्सल होते हैं, उनको हमने इसमें जो है समाहित करा है, यह बात आप ध्यान रखेंगे। अब इसमें जो है आपके सिलेबस की मैं बात करूँ तो सिलेबस में आपको जैसा पता होगा कि सिलेबस की वीडियो हमने अपलोड भी कर दी है, लेकिन फिर भी आप लोग एक बार जान लीजिए कि आपके सिलेबस में कबीर दास के पच्चीस साखी और दस पद संकलित हैं। ᴊᴀᴜꜱɪ का पद्मावत का एक खंड संकलित है जो कि जो है बारह मासा के नाम से आना था, नागमती का वियोग वर्णन। और तीसरे हैं आपके सूरदास, सूरदास के तीस पद संकलित हैं। तुलसीदास जी के रामचरितमानस का एक प्रसंग संकलित है और बिहारी से तीस दोहे संकलित हैं और वो बिहारी सतसई उनकी एकमात्र रचना है, वही से सतसैया के दोहरे जमुनावक के तीर देखन माँ छोटे लगे घाव करें गंभीर, तो ये संकलित हैं। घाव बड़ी तगड़ी तगड़ी होंगी, बस आपको क्या करना, मलहम लेकर के बैठ करके वीडियो देखना है आसानी से। आगे ɢʜᴀɴᴀɴᴅ, ɢʜᴀɴᴀɴᴅ प्रेम के पे, प्रेम के पीर के कभी आप लोगों का कभी ब्रेकअप वगैरह हुआ होगा तो आप लोग जो है बड़ी ही जो है दिल थाम के बैठिएगा। ɢʜᴀɴᴀɴᴅ महोदय के ऐसे सुजान नामक वैश्या से प्रेम बहुत ज़्यादा करते थे और बहुत कुछ मामला हुआ इन दोनों के बीच में, तो उन सभी मुद्दों को हम भी चर्चा करेंगे। तो बीस छंद इनके आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं ɢʜᴀɴᴀɴᴅ कवित्त से, यह बात आप ध्यान रखेंगे। और भी आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं जो है कवि जैसे कि रहीम दास हो गए, केशवदास हो गए, भूषण हो गए। केशवदास को क्या कहा जाता है, कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है, यह बात भी आप ध्यान रखेंगे। और इसी तरीके से भूषण हो गए, रहीम हो गए, इन सबसे रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, इन सभी को मैं बताऊंगा, इन सभी के बारे में बताऊंगा, विस्तार से चर्चा करेंगे। इससे पहले आपका पहला मॉडल पेपर अपलोड है, उसको देख लेंगे, तो उसको देखेंगे, इसको देखेंगे। आपको लगभग जो टॉप करने से कोई नहीं रोक सकता अगर आपने सारी बातों को मेरे ध्यान से सुना होगा और पढ़ा होगा। क्योंकि ध्यान रखेंगे सौ, सौ प्रश्न आज की वीडियो में तो मैं बताऊंगा ही, सौ प्रश्न तो बताऊंगा ही, सौ, सौ प्रश्नों के साथ ही साथ मैं बीच बीच में कुछ ऐसे प्रश्नों को बताऊंगा जो कि इन सौ में से बनेंगे, मतलब कि सौ से रिलेटेड, जैसे पहला प्रश्न हमने बताया तो उससे रिलेटेड और भी प्रश्न बन सकते हैं, तो उन प्रश्नों को भी मैं बता दूंगा। अर्थात जो और भी प्रश्न हैं जो कि पूछे गए हैं वो सौ प्रश्न से ज़्यादा हैं, जैसे कि ऐसा नहीं केवल सौ ही प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं, बहुत सारे प्रश्न जो लगातार पूछे जा रहे हैं, तो उनको बीच बीच में मैं बताता चलूँगा। तो आपको सारे मुद्दों को ध्यान से सुनना है। बस एक वीडियो इसको मेरे कहने से विश्वास करिए, एक बार ShuklaStudyPoint पर विश्वास करिए, मुझ पर विश्वास करिए, पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए, शुरू से अंत तक देखिए। अभी टाइम नहीं, अभी वीडियो को पॉज कर दीजिए, लेकिन जब टाइम हो एक बार शुरू करिए, ऑनलाइन वीडियो को पूरा देखिए। और इस देखने के बाद में आप जब जो है अपने मतलब बाद में अपने आप को अनुभव करेंगे। जैसे आप पहले क्या थे और बाद में क्या हो जाएँगे वो आप डिपेंड करेगा, वो आप जो है तुलनात्मक अध्ययन कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, आपको सिलेबस समझ में आया। अब हम बात करेंगे कि किसके बारे में बात करेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर। देखिए प्रश्न भैया आपके सामने यहाँ पर जो है प्रदर्शित हो चुके हैं। देखिए प्रश्न आ चुके हैं आपके सामने कि पहला प्रश्न है कि कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा था। That is most important question of Hindi Sahitya, Madhyakalinhindi काव्य। तो Madhyakalinhindi काव्य का यह सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है, किसको कहा जाता है। लगातार प्रश्न पूछा जा रहा है, चाहे 18 हो, 19 हो, 20 हो, हर एक यूनिवर्सिटी में यह प्रश्न सार्वभौमिक रूप से बना हुआ है। हर एक जो है यूनिवर्सिटी में यह प्रश्न पूछा जाता है। तो आप लोग क्या करेंगे, इस प्रश्न को एकदम से ध्यान रखेंगे। हालांकि सबको पता होगा, मेरे छात्र एवं छात्राएं जितने भी लोग हमसे पढ़े होंगे पहले, उनको हमने यह सारी चीज़ें बता दी है। Hindi sahitya का सिलेबस जो है कबीर दास से रिलेटेड सारे प्रश्न, रहीम दास से, केशव दास जो है, उसके अंदर जितने भी आपके तुलसीदास हैं, सूरदास हैं, इन सभी से रिलेटेड सेपरेट वीडियोज़ आपको मिल जाएगी, हमारे चैनल पर अपलोडेड है, उन सभी को देख लीजिएगा। और उसके बाद में सारे वीडियो को देखने के बाद में आप अच्छे से अच्छा नंबर एग्जाम में प्राप्त कर सकेंगे। पहला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान रखेंगे, पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न आपका है कि कठिन काव्य का प्रेत क्या है, कि कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है। भैया कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है, तो हमने किसको बताया था, केशवदास को क्या कहा जाता है, कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। और इनको कठिन काव्य का प्रेत क्यों कहा जाता है, इनको कठिन काव्य का प्रेत इसलिए कहा जाता है क्योंकि रामचंद्रिका इनकी एक रचना है और उस रामचंद्रिका, रामचंद्रिका मतलब रामचंद्रिका रचना में क्या किया इन्होंने, इन्होंने बहुत ज़्यादा छंद भर दिया है, अथाह छंदों की इसमें भरमार है। इसीलिए रामचंद्रिका के बारे में एक प्रश्न पूछा जाता है कि छंदों का अजायब घर किस रचना को कहते हैं। क्या छंदों का अजायब घर किस रचना को कहते हैं, यह भी प्रश्न आपका सार्वभौमिक है, एग्जाम में लगातार पूछा जाता है। तो छंदों का अजायब घर किसको, रामचंद्रिका को। क्यों कहते हैं अजायब घर, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा छंद भरे हुए हैं। ठीक, ध्यान रखेंगे क्या है, बहुत ज़्यादा छंद भरे हुए हैं रामचंद्रिका में, ज़बरदस्ती जो है ठूंसा है जो है इसमें किसको, तो बहुत बहुत ज़्यादा छंद भरे हुए हैं रामचंद्रिका में, इसलिए उसको छंदों का अजायब घर कहा जाता है। इसीलिए बहुत ज़्यादा कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है किसको, तो किसको, केशवदास को कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्त, ध्यान रखेंगे। और उसके बाद में बिहारी के लिए प्रचलित है कि इन्होंने गागर में सागर भरने का काम किया। आपसे प्रश्न पूछे कि गागर में सागर भरने का काम किसने किया है, तो बिहारी लाल ने किया है। बिहारी की एकमात्र रचना पूछता है कि निम्न में से किस कवि की मात्र एक रचना है, तो बिहारी की एकमात्र रचना होती है। घनानंद के बारे में पूछेगा तो सुजान नामक वैश्या किसकी प्रेमिका थी, तो घनानंद की थी। घनानंद को प्रेम के पीर के कवि के नाम से जाना जाता है, यह बात ध्यान रखेंगे। रहीम दास का पूरा नाम लगातार एग्जाम में पूछना है कि रहीम दास का पूरा नाम क्या था, तो रहीम दास का आपके पूरा नाम था अब्दुल रहीम खान खाना। इनके पिता का क्या नाम था पूछा जाता है, तो इनके पिता का नाम था क्या, तो इनके पिता का नाम था मेरे प्यारे दोस्तों बैरम खान। ठीक, ध्यान रखेंगे इतनी बात। आगे बढ़ते हैं। ओके, और पूछा था कि अकबर के नवरत्नों में से इन में से कौन थे, तो आपको ऑप्शन में देगा बिहारी, केशवदास, घनानंद, मतलब ऐसे दे देगा, रहीम देगा। ठीक, तो आप बताएंगे उनमें से रहीम जो थे वो अकबर के नवरत्नों में से एक थे। तो यह प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, एक प्रश्न से लगभग पाँच छः प्रश्न आपके तैयार हो चुके हैं। आगे बढ़ते दूसरा प्रश्न है आपका। दूसरा प्रश्न क्या है मेरे प्यारे दोस्त, दूसरा प्रश्न है कि मदनाष्टक के रचयिता कौन है? किसके? मदनाष्टक के रचयिता कौन है? तो मदनाष्टक के रचयिता कौन है? रहीम है। कौन है भैया? रहीम है। ऑप्शन इसका एक करेक्ट है। रहीम जो है वह किसके रचयिता हैं? यह मदनाष्टक के रचयिता है। मदनाष्टक इनकी एक रचना है किसकी? रहीम दास की। और इसी के मतलब किसने लिखा है इसको? तो किसने लिखा है? रहीम ने लिखा। तो ऐसे घुमा फिरा के कोई भी प्रश्न आपसे पूछे कि जो है मदनाष्टक किसकी रचना है, तो रहीम की रचना है। पूछेगा निम्न में से कौन सी रचना रहीम दास की है, तो आप बता देंगे कि मदनाष्टक और भी रचनाएं इनकी दी होंगी, तो उसको आप देख लेंगे। ओके, ध्यान रखेंगे। तो समझ में आई बात, आगे बढ़ा जाए। चलिए फटाफट से एक बार आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे। अगर चैनल पर नए आए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना, यह बात ध्यान रखेंगे। अब्दुल रहीम खान खाना इनका पूरा नाम है। इनके पिता बैरम खां हैं, जो कि जो है हुमायूं के समय में क्या थे, ये एक प्रकार से बहुत ज़्यादा बड़े योद्धा थे। जब अकबर नौ साल के थे तो इन्होंने क्या किया था, अकबर के मतलब अकबर के राज्य कार्य को भी संभाला था। अब्दुल रहीम खान खाना का जन्म की बात करें तो सत्रह दिसंबर को इनका जन्म हुआ था। कब? सत्रह दिसंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो लाहौर में हुआ था। शैशवावस्था में जब वे छोटे से थे तो इनके पिता का कत्ल कर दिया गया था। यह बात भी आप ध्यान रखेंगे। इन्होंने, इनके बाबा थे एक जम्बूर, छोटे, इन्होंने अपने जो है इस छोटे बच्चा जो था रहीम दास को लेकर के क्या किया, साढ़े तीन साल जो है दर दर इधर उधर भटके और अंत में पंद्रह सौ इकसठ इकसठ ईस्वी में कहाँ गए, आगरा में आए। आगरा में उस समय अकबर जो है शासन कर रहे थे, तो अकबर का संरक्षण प्राप्त हुआ और उसी समय प्रतिभा, शौर्य, कला, रणनीति इनके अंदर कूट कूट कर भरी हुई थी। और इसी से रहीम दास को किसने अपना लिया, अकबर ने अपना लिया और अकबर के विश्वास पात्र बन गए। नवरत्नों में से एक जो है हैं। जहाँ तक जहांगीर की बात है तो इनके संबंध में जहांगीर ने बहुत सारे कथन भी कहे हैं कि खान खाना दरबार के बड़े अमीरों में से एक थे। अकबर के राज्य में इन्होंने बड़े बड़े कार्य किए, जिनमें तीन प्रमुख थे। गुजरात की विजय हुई, चाहे सुहेल देव के युद्ध में शत्रुओं को केवल बीस हज़ार सवारों से पराजित करना, बीस हज़ार सैनिक थे इनके घोड़े द्वारा, मतलब घोड़े वाले सैनिक इनसे पराजित किया था। कहाँ पे? सुहेल के युद्ध में। और सिंध और ठट्ट पर विजय प्राप्त करवाई थी इन्होंने। तो कुल मिलाकर के ये बड़े ही महत्वपूर्ण मतलब माने जाते हैं। इनके संबंध में तुलसीदास इनके मित्र हैं, परम मित्र। तो पूछेगा तुलसीदास के परम मित्र कौन है, तो रहीम दास हैं। कभी कभी तुलसीदास और रहीम दास की पंक्तियां भी एक समान मिल जाती हैं, जैसे कि एक रचना आप देखेंगे कि पात पात को सींच बो, बरी बरी को लोन, तुलसी खोटे चतुरपन, कल डहके कहो कौन। ठीक, तो ये जो है तुलसीदास जी की रचना है और यहीं पर रहीम दास की मतलब कि एक ही बात है। और रहीम दास जी इसी को कहते हैं कि पात पात को सींच बो, बरी बरी को लोन, रहीमन ऐसी बुद्धि को कहो करोगे कौन। अब ये रहीम दास जी कहते, तुलसीदास जी ने क्या कहा था कि पात पात को सींच बो, बरी बरी को लोन, सेम है लाइन, पात पात को सींच बो, बरी बरी को लोन, रहीम दास तुलसीदास की। अब इन्होंने तुलसीदास जी ने लिखा कि तुलसी खोटे चतुरपन, कल डहके कहो कौन, और दूसरे में रहीम दास बता देते हैं कि रहीमन ऐसी बुद्धि को कहो करोगे कौन। लेकिन यहाँ पर एक जगह पर तुलसी और रहीम में मतभेद हो जाता है, वह है कि जब रहीम कहते हैं कि जब रहीम उत्तम प्रकृति तो का कर सकत कुसंग कुसंग, और चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे राहत भुजंग। लेकिन तुलसीदास जी कहते हैं कि क्या संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जाए। मतलब तुलसीदास जी उधर कहते हैं कि संगत से गुण आता है और संगत से क्या होता है, गुण जाता है। लेकिन वहीं रहीम दास क्या कहते हैं कि जो रहीम उत्तम प्रकृति तो का कर सकत कुसंग और चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रात भुजंग। तो ये पंक्तियाँ पूछी जाती हैं किसकी है, तो किसकी है, रहीम दास की है। और भैया और यहीं पर तुलसीदास जी की रचनाएं अगर आप देख लें तुलसीदास जी की, तो हमने वो बताया कि यहाँ संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जाए। तो यहाँ पर आज के रूप में प्रासंगिक देखें तो तुलसीदास ज़्यादा प्रासंगिक हैं, क्योंकि आज के परिप्रेक्ष्य में अगर मैं बात करूँ तो आज के परिप्रेक्ष्य में मेरे प्यारे दोस्तों आप देखते होंगे एक बोरी सड़ी मतलब आलू है, उसमें दो तीन आलू अगर आप सड़ी रख देते हो तो सारी की सारी बोरी आलू सड़ जाती है। एक सड़ी मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। तो कहीं ना कहीं पे यहाँ पर रहीम दास जी की प्रासंगिकता थोड़ी कम है और तुलसीदास जी की प्रासंगिकता इस विषय में अत्यधिक है। हालांकि तुलसीदास जी के बारे में विद्वानों ने और भी कहा है। तो तुलसीदास जी के संबंध में बता रहा था, दोहा प्रचलित है कि जो है सूर्य सूर्य तुलसी शशि उड़गन केशो दास और अबिके कवि खगोत सम जहाँ तहाँ करत प्रकाश। यानी अबिके कवि जो हैं वह जुगनू के समान है, खद्योत सम जहाँ तहाँ करत प्रकाश, इधर उधर कहीं से इधर जले उधर बुते उधर जले उधर बुते। लेकिन सूर्य दास जी जो थे वह सूर्य के समान थे सूरदास जी, और तुलसीदास के समान थे तो सूर्य सूर्य तुलसी शशि, तुलसी जी चंद्रमा के समान थे, और उड़गन केशवदास और अब के तारों के समान थे जो है केशवदास, और अब के कवि खगो खद्योत सम जहाँ तहाँ करत प्रकाश। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। ओके, रहीमन प्रीत सराहिए जो घट गुण समहोए और भीत आप पे डारी के सबे पियावे तोय। ये रहीम दास जी एक प्रकार से परोपकार, जैसे परहित धर्म सरिस नहीं भाई तुलसीदास, तो कहीं ना कहीं पे तुलसी और रहीम की चीज़ें एक दूसरे से मिलती जुलती थी। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझते हैं। हालांकि एक ही मुद्दों पर अगर एक ही मुद्दे पर हम फंसे रहेंगे तो बहुत ज़्यादा जो है लेट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को समझते हैं। अगला प्रश्न क्या है, कबीर दास जी संतों की क्या है प्रश्न भैया, ऊपर देखिए थोड़ा सा तीसरा नंबर प्रश्न देखिए। चिंता करने की आवश्यकता नहीं, बस एक वीडियो देखेंगे आज वाली यही, और पूरा का पूरा आपका जो है सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा एक ही वीडियो के अंतर्गत, और कोई भी वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हालांकि आप और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो और भी वीडियोज़ अपलोड है उसको देख लीजिएगा। ओके, चले तीसरा प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्त, तीसरा प्रश्न क्या है, कबीर दास जी संतों से किसकी आंधी आने की बात कहते हैं। तो एक कबीर दास की एक पंक्ति है कि मतलब संतों आई ज्ञान की आंधी रे, तो संतों से ज्ञान की आंधी आने की बात करते हैं कौन, कबीर दास जी। ऑप्शन इसका जो है कौन सा करेक्ट है, सी करेक्ट है। अब कबीर दास जी के संबंध में और भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि जो है कबीर दास जी का संबंध किस काल से है। एक बार प्रश्न पूछा गया कि कबीर दास का संबंध किस काल से है Hindi sahitya में, तो भक्ति काल से है। किससे है, भक्ति काल से है, ठीक, ध्यान रखेंगे। कबीरदास जी का जन्म कब हुआ था, तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में हुआ था। इनकी मृत्यु कब हुई थी, तो 120 साल ही जिंदा रहे थे, तो तेरह सौ अट्ठानबे में 120 जोड़ दीजिए तो पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। यह बात भी आपको पता चल गई। कबीरदास किस जाति के थे, कभी कभी प्रश्न पूछा जाता है, तो कबीरदास जुलाहा जाति के थे, ध्यान रखेंगे।
नीरून और नीमा नामक जुलाहे ने क्या किया था, इनको पाला पोसा था। कबीर किस धारा के कवि थे अगर आपसे पूछे तो कबीर निर्गुण धारा के कवि थे। आप ध्यान होगा आपको, दो धाराएं आपकी प्रचलित होती थीं, दो धाराएं प्रचलित हैं मेरे प्यारे दोस्तों। दो धाराओं की मैं बात करूं, एक प्रकार से Hindi sahitya में अगर बात करूं तो भक्ति काल जो था, भक्ति काल दो भागों में था। भक्ति काल को दो भागों में हम बांटते हैं। पहला भाग है आपका क्या, सगुण धारा, तो ऐसे सगुण लिख देते हैं यहाँ पर और यहाँ पे नी लिख देते हैं, मतलब निर्गुण। तो जो सगुण थी इसमें आपके दो जो है काव्य धारा आती हैं, एक में तो आते हो जाते हैं आपके सूरदास, ठीक, और एक में तुलसीदास हैं। ओके, तो तुलसीदास मतलब कि एक में तो सूरदास वाले जो जो है आपका होता है कृष्ण भक्ति शाखा, और राम भक्ति शाखा जो होता है वो तुलसीदास जी की है। अब निर्गुण में आते हैं आपके क्या, प्रेमाश्रयी और ज्ञानाश्रयी। तो प्रेमाश्रयी में मलिक मोहम्मद ᴊᴀᴀʏꜱɪ चले जाते हैं प्रेमाश्रयी में, और ज्ञानाश्रयी में आपके कौन आते हैं, तो ज्ञानाश्रयी में आपके जो है ये आते हैं, इनका क्या नाम है, कबीरदास, जिसके बारे में हम बात करते हैं। तो एक भक्ति काल का कैटेगराइजेशन था जो आपको हमने बता दिया। हालांकि Hindi sahitya में सबसे पहला युग कौन सा है, आदिकाल है। आदिकाल के बाद में कौन सा है, भक्ति काल है। भक्ति काल के बाद में रीति काल, रीति काल के बाद में आधुनिक काल। आधुनिक काल में भी बहुत सारे जो है कैटेगराइजेशन किए गए हैं। आधुनिक काल की शुरुआत जो होती है 1850 से शुरू होती है, जब भारतेंदु युग का शुरुआत होता है। तो आधुनिक युग में भारतेंदु युग के बाद में फिर द्विवेदी युग, द्विवेदी के बाद में छायावाद, छायावाद के बाद में प्रगति, फिर प्रयोग, उसके बाद में सठोत्तरी, नई कविता, ये सारे के सारे आते आते हैं। किसी दिन मैं जो इतिहास के बारे में हालांकि हमने बता दिया है, किसी दिन चर्चा करेंगे तो Hindi sahitya के इतिहास का पूरा का पूरा मैं सिलेबस करवा दूंगा कि छायावाद क्या है, उसमें कौन कौन से कवि, उनकी रचनाएं कौन कौन सी, उनकी उसकी प्रवृत्ति क्या थी, इन सभी मुद्दों पर अगर आप लोग कहेंगे कमेंट सेक्शन में तो मैं बता दूंगा। ओके, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा अगर वीडियो चाहिए तो। आगे देखिए, तो कबीरदास से इससे संबंधित हम चीज़ों के बारे में चर्चा कर रहे थे। हम बता रहे थे कबीरदास की जाति के थे, जुलाहे जाति के थे। हमने आपको बताया कि कबीरदास जो थे वो किस धारा के थे, निर्गुण धारा के थे। आपसे प्रश्न पूछता रहता है। आपसे अगर पूछे मेरे प्यारे दोस्तों कि कबीर की जो है रचना जो है बीजक, तो कबीर मतलब पूछा था कि बीजक किसकी रचना, तो कबीर की है। बीजक के कितने भाग हैं, तो बीजक कितने भाग हैं, तीन भाग हैं। बीजक में कितने भाग हैं, तीन भाग हैं। पहला है साखी, दूसरा शब्द, तीसरा रमैनी। क्या साखी, साखी का अर्थ पूछता है कभी कभी कि साखी का अर्थ क्या होता है। साक्षी, साखी का मतलब होता है साक्षी, शब्द का मतलब होता है शब्द, और रमैनी का मतलब होता है रामायण। तो ठीक ध्यान रखेंगे, आपसे पूछे साखी का अर्थ पूछे तो साक्षी होता है, शब्द का अर्थ पूछे शब्द होता है, रमैनी का अर्थ पूछे तो रामायण होता है। कबीर की भाषा कैसी है, पंचमेल खिचड़ी यानी सधुक्कड़ी है। सधुक्कड़ी क्यों कहा जाता है, सधुक्कड़ी इसलिए कहा जाता है चूंकि यह साधुओं के संगत में रह करके बीच बीच में उन्हीं के रहते थे, इसके कारण से इनकी भाषा जो है साधुओं की भाषा कही जाती है। तमाम सारे साधुओं की मिक्सचर भाषा है और ये तमाम सारे साधुओं की मिक्सचर भाषा, इसीलिए इनको क्या कहता है, पंचमेल खिचड़ी। इस प्रकार से खिचड़ी में चावल दाल सब मिला करके एक तरीके से बना दिया जाता है और एक खाद्य पदार्थ मिल जाता है। तो एक प्रकार से इसी प्रकार से इन्होंने तमाम सारी भाषाओं को मिलाया और कहीं ना कहीं पे ये भाषा जो उनकी बनी उसी को पंचमेल खिचड़ी कहा जाता है। यह बात ध्यान रखेंगे। आपसे पूछे कबीरदास की पत्नी का क्या नाम था, तो लोई इनकी पत्नी का नाम था।
नीरू और नीमा इनके माता पिता हैं और उसके बाद में कमाल और कमाली इनके पुत्र और पुत्री हैं। ध्यान रखेंगे, आपसे पूछेगा कबीर दास जी पढ़े लिखे थे या निरक्षर थे, तो कबीर दास कैसे थे? निरक्षर थे। इन्होंने अपने संबंध में लिखा कि मसी कागद छुयो नहीं कलम गयो नहीं हाथ। तो आपसे पूछेगा कि मसी कागद छुयो नहीं कलम गयो नहीं हाथ, यह उक्ति किसके संदर्भ में कही गई है? तो कबीर दास जी के संदर्भ में यह बातें कही गई हैं। ध्यान रखेंगे इतनी बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। और भी प्रश्न आपसे कभी कभी पूछा जाता है कि आचार्य शुक्ल के अनुसार कबीर को राम नाम किससे प्राप्त हुआ है? प्रश्न पूछा गया था कि आचार्य शुक्ल के अनुसार कबीर को राम नाम किससे प्राप्त हुआ, तो रामानंद जी से प्राप्त हुआ। यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चले। और अगर आपसे और भी प्रश्न पूछा जाता है कि आचार्य शुक्ला जी के अनुसार निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक किसे माना जाता है, तो आचार्य शुक्ला जी ने कबीर दास को जो है निर्दिष्ट माना है कि निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक, मतलब एक प्रकार से निर्देशन करता पर जो है परिवर्तनकर्ता के रूप में माना है। किसने? आचार्य शुक्ला जी ने। माया महाठगिन हम जानी पंक्ति किसकी है? कबीर दास की। यह पंक्ति लगातार एग्जाम में पूछी जाती है, तो यह हमने आपसे बता दी। आपसे पूछेगा कबीर का स्मारक कहाँ पर स्थित है, तो मगहर में इनका जो है मृत्यु वाला स्थित है। ठीक, आपसे पूछेगा उलटबासी शब्द एक आता है, लगातार एग्जाम में पूछा जा रहा है कि उलटबासी शब्द का क्या अर्थ होता है, कबीर दास की ही वाणी है। तो उलटबासी मतलब होता है उल्टा बांस, क्या मतलब सॉरी उल्टी बात, उलटबासी का मतलब क्या होता है? उल्टी बात। ओके, ध्यान रखेंगे। चले आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। आपसे पूछे कि कबीर की साधना पद्धति कैसी थी, आपसे आपको ऑप्शन मिलेगा द्वैत, अद्वैत, शुद्धाद्वैत, विशिष्टाद्वैत। तो किसकी थी? अद्वैतवादी थे। कबीर कौन थे? कबीर अद्वैतवादी थे। कैसे थे? अद्वैतवादी थे, ध्यान रखेंगे। पूछेगा कि कबीर की रामायणी में किन छंदों का प्रयोग हुआ है, तो किसका हुआ है? चौपाई का भी हुआ है, दोहा का भी हुआ है, ध्यान रखेंगे। चले, तो ये प्रश्न कबीरदास से इंपॉर्टेंट थे। आपसे पूछेगा कि किसकी भाषा पंचमेल खिचड़ी है, तो कबीरदास की ही भाषा है, ठीक, ध्यान रखेंगे। आपसे पूछेगा कि जो है कबीर पहले एक संत हैं कि कवि हैं, तो पहले एक संत हैं, बाद में एक कवि हैं, ध्यान रखेंगे इतनी बात। ओके, कबीर सत्संग का महत्व देने वाले कैसे महात्मा थे पूछा जाता है प्रश्न, तो कैसे महात्मा थे? घुमक्कड़ जो है महात्मा थे, यह बात आपको ध्यान रखेंगे। आपसे एक पुस्तक कबीर के ऊपर एक पुस्तक लिखी गई है, आ, कई पुस्तकें लिखी गई हैं, इसे कबीर ग्रंथावली पूछा है। कबीर ग्रंथावली का संपादन किसने किया, तो माता प्रसाद गुप्ता ने भी किया है, श्याम सुंदर दास ने भी किया है और पार, पारसनाथ तिवारी ने भी किया है, ध्यान रखेंगे। कबीर पुस्तक के रचनाकार कौन है, तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर नामक पुस्तक लिखी है, यह बात भी आप ध्यान रखेंगे। ओके, और चले फिर ये कबीरदास संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो हमने आपको बता दिए। आगे बढ़ते भी और मुद्दों को समझ लेते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न है आपके सामने कि कृष्ण गीतावली। अगला प्रश्न क्या है कि कृष्ण गीतावली किसकी रचना है, कौन सी रचना? कृष्ण गीतावली। अब यहाँ पर कृष्ण गीतावली के बारे में पूछा गया, यहाँ पे आगे कृष्ण लगा, चूंकि गीतावली रचना एक जो है किसकी है, गीतावली रचना एक जो है अलग की गीतावली रचना जो है, लेकिन अगर मैं बात करूँ कृष्ण गीतावली की रचना, तो कृष्ण गीतावली की रचना आपकी किसकी है, तो कृष्ण गीतावली की रचना तुलसीदास की। किसकी है? तुलसीदास की है। ये ध्यान होगा आपको, हमने तुलसीदास संबंधित सारे मुद्दों को करवा दिया था, तो तुलसीदास संबंधित सारे प्रश्न जो है आपके कंप्लीट हैं, उसको आप लोग देख लीजिएगा।
हालांकि मैं बताना चाहूँ अगर आपसे तुलसीदास जी के बारे में, तो तुलसीदास जी का जो जन्म हुआ था 1532 ईस्वी में हुआ था, मृत्यु हुई थी 1623 ईस्वी में। तुलसीदास जी की माता का नाम हुलसी था, पिता का, इनकी पत्नी का नाम रत्नावली था। यह बात ध्यान रखेंगे। तुलसीदास की माता का नाम क्या था? हुल, हुलसी था। और इनके जो है, अगर आपसे पूछे कि जो है इनका जन्म स्थान कहाँ पर है, कहाँ पर हुआ था, तो राजापुर नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ था। ध्यान रखेंगे तुलसीदास जी के समकालीन कौन थे? रहीम दास और उसके बाद नंददास, ये सब इनके समकालीन ही माने जाते हैं। किसके? तुलसीदास के। सूरदास को भी कहीं ना कहीं पे आप समकालीन मान सकते हैं, लेकिन उतना समकालीन नहीं मान सकते हैं। लेकिन हाँ, फिर भी अगर आपसे मिलेगा ऑप्शन में तो बता देंगे। एक प्रश्न पूछा था कि अस्थि चर्ममय देह मम तामय ऐसी प्रीत, या कथन किसका है? या कथन रत्नावली का है। और रत्नावली ने कहा था, रत्नावली कौन है? कबीरदास की, सॉरी, तुलसीदास जी की पत्नी है। और इन्होंने ही कहा था कि अस्थि चर्ममय देह में तामय, मतलब अस्थि चर्ममय देह मम तामय ऐसी प्रीत, मेरी जो है शरीर जो है अस्थि मतलब हड्डी और चमड़े से बनी हुई है, और आप इतने जो है मतलब कि इतने जो है ऐसे हुए कि रात में चले आए और इस मतलब इस हड्डी और चमड़े से इतना ज़्यादा ज़्यादा प्रेम हो गया तुमको, और तुम रात में चले आए मुझसे मिलने। तो इसी से जो है कबीरदास जी को मतलब तुलसीदास जी को ज्ञान प्राप्त हो जाता है और कहीं ना कहीं पे ये उसी समय संन्यास धारण कर लेते हैं और अयोध्या घाट चले आते हैं और उसके बाद में यह रामचरितमानस इत्यादि की रचना करने लगते हैं। और आज रामचरितमानस सबसे फेमस जो है रचना, लोकप्रिय रचना मानी जाती है Hindi sahitya की। ओके, ध्यान रखेंगे। दूसरा हिंदी साहित्य मतलब दूसरा रामचरितमानस किसे कहा जाता है? ये सस्ती में प्रश्न पूछा गया था। किसको? कामायनी को कहा जाता है। किसको? कामायनी को कहा जाता है। ध्यान रखेंगे। वर्ण नाम संघा नाम रसानाम छंदसामपि मंगला नाम च कर्तारो बंदे वाणी विनायको भवानी शंकरो बंदे श्रद्धा विश्वासी रूपिणो याभ्याम बिना न पश्यन्ति चंद्रा सर्वर्त बंधते शांतम शाश्वत अप्रमेय मनघम निर्माण शांति प्रदम ब्रह्म शंभु फणीन्द्र से मनिषम वेदांत वेदम विभुम। ये है रामचरितमानस का व्याख्यान। ओके, मंगलाचरण। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को समझ लें। तुलसीदास से संबंधित और भी प्रश्न अगर मैं बताऊं आपसे तो पूछेगा कि हनुमान बाहु के रचयिता कौन है? तुलसीदास ही हैं। आपसे पूछेगा कि जो है तुलसी की गीतावली किस कवि की रचना से प्रभावित है? तो केशवदास की रचना से प्रभावित है। कौन सी? तुलसी की जो कृष्ण गीतावली है या केशवदास की रचना से प्रभावित है, आप ध्यान रखेंगे। अगर आपसे पूछे कभी, अगर आपसे पूछे कि रामचरितमानस में कितने कांड है, प्रश्न पूछा गया था, तो रामचरितमानस में आपके छः कांड है, यह बात ध्यान रखेंगे। ओके, रामचरितमानस में कितने कांड हैं? छः कांड हैं। ओके, कितने कांड है भैया? सॉरी, सात कांड है। रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तो रामचरितमानस में आपके सात कांड है। कितने कांड है भैया? सात कांड है रामचरितमानस में। कितने कांड है? सात। मुँह से गलत निकल गया, थोड़ा फिसल गई जीभ। सात कांड है। कौन कौन से कांड है आपके? पहला कांड कौन सा है? बाल कांड। दूसरा कांड कौन सा है? अयोध्या कांड। तीसरा कांड कौन सा है? तीसरा आपका अरण्य कांड। और चौथा कांड कौन सा है? किष्किंधा कांड। पांचवा कांड कौन सा है? सुंदर कांड। और सुंदर कांड सबसे लोक प्रचलित कांड है जो कि यूपीएससी यानी आईएएस के सिलेबस में भी संकलित है।
तो आपका जो है सुंदरकांड हो गया, पांचवा, छठवां क्या है, लंका कांड। आपसे पूछा था कि युद्ध कांड के नाम से कौन सा कांड जाता जाना जाता है तो लंका कांड को युद्ध कांड के नाम से भी हम जानते हैं। यह बात ध्यान रखिए। उत्तरकांड अगला आता है सातवां उत्तरकांड। उत्तरकांड से पूछा जाता है कि कलयुग के बारे में किसमें बताया गया, तो इसमें कलयुग के बारे में बताया, कलयुग के विभिन्न चरणों के बारे में बताया, कलयुग में क्या होगा उसको बताया गया है कि बताया गया कलयुग में कि क्या क्या होगा कि भा बरखा जिम फूट कियारी, भई स्वतंत्र बिगड़ी सब नारी, ठीक। और इसी प्रकार से पूछेगा कि मतलब कि मतलब तमाम सारी चीज़ें उसमें लिखी गई, किसी दिन उत्तरकांड के बारे में चर्चा करेंगे। चले आगे बढ़ते हुए, हालांकि उत्तरकांड के बारे में चर्चा करने से कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि वह आपके पाठ्यक्रम में संकलित नहीं है, यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछे कि रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ हुई, तो रामचरितमानस की रचना कब प्रारंभ हुई मेरे प्यारे दोस्तों, रामचरितमानस की रचना जो प्रारंभ हुई थी 1631 विक्रमी से प्रारंभ हुई थी। 1631 में से सत्तावन घटा देंगे तो ईस्वी का सन प्राप्त हो जाएगा, लगभग 1573 ईस्वी के आसपास जो है आपका। इकतीस में से सत्तावन घटाएंगे तिहत्तर आएगा, पंद्रह सौ तिहत्तर सोलह सौ इकतीस से, तो पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में लगभग इसकी रामचरितमानस की रचना हो गई थी। आपसे एक बार प्रश्न पूछता है कि रामचरितमानस की रचना आचार्य शुक्ला के अनुसार कितने समय में हुई थी? लगभग चार वर्ष तीन माह लगे थे। कितने वर्ष? चार वर्ष तीन माह में रामचरितमानस की रचना हुई थी। और शुरुआत कब हुई थी? पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के आसपास थी। ठीक, ओके, ध्यान रखेंगे। आपसे पूछता है कभी कभी रामचरितमानस का पांचवा कांड कौन सा? सुंदर कांड। तो आपको कांड, कांड का जो है सीरियल पता होना चाहिए। पहला कांड बाल कांड, दूसरा अयोध्या, तीसरा किस जो है अरण्य, चौथा किष्किंधा, पांचवा सुंदर, छठवां लंका और सातवां आपका उत्तरकांड। ओके, ध्यान रखेंगे। अगर आपसे और भी प्रश्न तुलसीदास तुलसीदास जी से संबंधित पूछे तो और भी आप चीज़ें बता सकते हैं। आपसे बहुत सारे प्रश्न पूछ सकता है कि जो है तुलसी ने अपने काव्य में कितने रागों का प्रयोग किया है, तो बीस रागों का प्रयोग इनके जो है रचनाओं में मिलता है। आपसे इनकी रचनाओं के बारे में पूछेगा कि जो है आपसे अगर पूछे कि रूपकों का बादशाह, एक बार प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछा था कि रूपकों का बादशाह, रूपक अलंकार का बादशाह किसे कहा जाता है, तो Hindi sahitya में रूपक अलंकार के बादशाह के नाम से जाने जाते हैं तुलसीदास आपके। ठीक, ध्यान रखें, रूपक के बादशाह के रूप में जाने जाते हैं तुलसीदास आपके, यह बात ध्यान रखेंगे। ओके, चले आगे बढ़ते हैं। मतलब इसमें और भी जैसे कि इनकी रचनाओं से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है कि जो सुमिरत बालकांड संकलित है आपके पाठ्यक्रम में, तो बालकांड में मतलब बालकांड के कुछ पद संकलित हैं, तो उसमें जो है जो सुमिरत सिद्ध होए गणनायक करिवर, रामायण की शुरुआत यहीं से तो होती है कि जो सुमिरत सिद्धि होई गणनायक करिवर बदन करहु अनुग्रह सोई बुद्धिराज शुभगण सदन। तो यह पूछा जाता है यह पंक्तियाँ किसकी है, तो यह पंक्तियाँ चौपाई, मतलब यह पंक्तियाँ किसकी है, चौपाई है, पंक्तियाँ की दोहा है, छंद, ऐसे कभी कभी प्रश्न पूछता है। तो कैसी है भैया ये है चौपाई की जो है दोहा चौपाई में रचनाएं हुई, हालांकि और भी जो है सवैया वगैया का प्रयोग भी इन्होंने किया है, लेकिन अधिकतर जो है आपके पाठ्यक्रम में यही सारी चीज़ें संकलित है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ओके, तो चलिए तुलसीदास संबंधित ये सारी बातें जो है महत्वपूर्ण थी, वह हमने आपको बता दी है। आपसे एक प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्राह्मण जो है पूछा गया था कि तुलसी ने, तुलसीदास जी ने धरती का देवता किसे माना है। तो तुलसीदास जी ने धरती के देवता के बारे में बताया ब्राह्मण को। ब्राह्मण को क्या बताया कि धरती के क्या हैं देवता हैं, चलते फिरते देवता।
और इसके संबंध में इन्होंने एक चौपाई जो है रामचरितमानस के बालकांड में है, वो आपके पाठ्यक्रम में संकलित भी है। उसका नाम है आपका क्या, उसका चौपाई है आपका कि जो है बंदहु प्रथम मही चरना, क्या मही चरना, ओके। तो कहीं ना कहीं पे इन्होंने ब्राह्मण के बारे में बताया, हालांकि इनको कोई बहुत सारे लोग जातीय कवि कहते हैं, लेकिन तुलसीदास जी जातीय कवि नहीं है। अगर तुलसीदास जातीय कवि होते तो तुलसीदास जी ने बहुत बार यह कहा है कि मेरी जो है कोई जाति नहीं है और मैं एक प्रकार से रामचंद्र जी का दास हूँ, यह बात ध्यान रखेंगे, ओके। चलें आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। अगला है पांचवा, अभी इनकी सबके बारे में थोड़ी देर प्रश्न बता दें, बाकी अभी भी स्पीड से चल रहे हैं, ओके। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न है, ये ऊपर से आ जाता है यार, चले अगला प्रश्न है कि काव्य रूप की दृष्टि से रामचरितमानस क्या है। काव्य रूप की दृष्टि से रामचरितमानस क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? तो काव्य रूप की दृष्टि से जो रामचरितमानस है आपका क्या है? प्रबंध काव्य है। क्या है? प्रबंध काव्य है। प्रबंध काव्य क्या होता है इसको भी समझ लीजिए। प्रबंध काव्य क्या होता है? प्रबंध काव्य ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। प्रबंध काव्य वह काव्य होता है जिसमें जैसे रामचरितमानस में देखेंगे, हर एक कांड में देखेंगे कहीं ना कहीं पे रामचंद्र जी के महत्व के बारे में बताया गया है। अर्थात इस, इसका उद्देश्य भी एक है, इसकी जो है इसका नायक भी एक है, इसकी नायिका के बारे में भी एक के बारे में इसे कहीं ना कहीं पे रामचंद्र जी के बारे में जितना भी तुलसीदास जी ने बताया है चीज़ों को उदात्त जो है चरित्र का चित्रण किया। उदात्त चरित्र मतलब होता है कि मतलब एकदम से सही तरीके से अपने नायक को एकदम से संजो करके सही मायने में चित्रित करके मर्यादा पुरुषोत्तम को बता करके उनको प्रदर्शित किया है। और एक प्रकार से तुलसीदास जी ने नायक के प्रति अपना रुझान ज़्यादा व्यक्त किया है। कहीं ना कहीं पे रामचंद्र जी संयमशील हैं, उदारशीलता है और शरणागत को भी जो है मान्यता देते हैं कि शरणागत को जे तजहि हित अनहित अनुमान ते नर मतलब निज हित निज अनहित अनुमान ते नर पावर पाप में तिन्हि बिलोकति हान। मतलब जो व्यक्ति शरणागत को तज देता है, कोई व्यक्ति आपके शरण में आया उसको आपने शरण नहीं दिया, तज दिया उसको, तो क्या होगा, उस व्यक्ति को देखने से पाप चढ़ता जिसने तज दिया है। इसीलिए जब विभीषण आता तो बहुत सारे बंदरों ने बंदर कहते हैं, बहुत सारे जो मंत्री थे उनके जामवंत हो गए, हनुमान जी हो गए, सुग्रीव हो गए, ठीक है। तो जो है नल नील अंगद गद विकटास की हरदथ मुख निसठ सठ जामवंत बलराशि, ऐसे ये सब बलराशियाँ जो तमाम सारी थी हनुमान मतलब रामचंद्र जी की सेना में, इन सभी ने कहा कि दुश्मन का ये है भाई है, इसको बंदी बना लेते हैं और यह जो है भेद लेना है, भेद लेन पठवा दस सीसा। तो लेकिन वहाँ पे होता है कि रामचंद्र जी जो नायक हैं रामचरित मानस के, तब रामचंद्र जी कहते हैं कि नहीं, सबको बुलाया बैठाया, कहा आओ सुग्रीव हनुमंत सभी लोग आओ बैठो, आसानी से मेरी बात सुनो। कहा उन्होंने, फिर कहा इन्होंने वही समय सुना कि शरणागत को जे तजही, तुलसीदास जी लिखते हैं कि शरणागत को जे तजही निज अनहित अनुमान ते नर पामर पाप मैं तिन्हि विलोकति हान। तिनको देखने से पाप चढ़ता है, जो व्यक्ति क्या कर दे, किसी को बहिष्कृत कर दे, मतलब शरणागत में आए हुए व्यक्ति को शरणा मतलब शरणा मतलब शरणागत ना दे, मतलब कि उसको अपने शरण में ना ले, ओके। तो भगवान श्री राम ने विभीषण को उसी समय बुलाया और उनको जो है उनका राज्याभिषेक भी कर दिया। आगे बढ़ते हैं।
अगला मुद्दा है मेरे प्यारे दोस्तों, भ्रमर गीत में कौन सा रस है? तो कहीं ना कहीं पे जो रामचरितमानस है एक प्रबंध काव्य है। प्रबंध काव्य का मतलब होता है कि इसका नायक जो हो वो उदात्त भावना से प्रेरित हो। उदात्त चीज़ें क्या होती हैं, हमने आपको बताया कि इन्हीं के बारे में घूम, जैसे लक्ष्मण जी हैं, लक्ष्मण जी के बारे में कभी लक्ष्मण जी गुस्सा भी करते हैं, हनुमान जी कभी ना कभी गुस्सा भी कर देते हैं। इसी प्रकार से हर एक पात्र जो है रामचरितमानस के, या कहीं ना कहीं पर गुस्सा करते हैं, कहीं ना कहीं पर जो है शिथिल हो जाते हैं, धैर्य धैर्यता छोड़ देते हैं। लेकिन राम जैसा कैरेक्टर ऐसा है उसमें, राम का चरित्र जी ऐसा है, श्री राम का चरित्र ऐसा है जो कभी जो है निराश नहीं होता, और निराश कभी-कभी होते हैं लेकिन धैर्य नहीं खोते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला भ्रमर गीत में छठवां प्रश्न है कि भ्रमर गीत में कौन सा रस है? तो भैया भ्रमर गीत में कौन सा रस है? वियोग श्रृंगार है। कौन सा है? भ्रमर गीत में आपका वियोग श्रृंगार है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, भ्रमर गीत किसकी है? सूरदास जी की आपकी रचना है। सूरदास जी की जो है उसके रचना में से काटा गया एक भाग है, दसम स्कंद, और दसम स्कंद से प्रेरित भी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है आपका कि किस काल को हिंदी के साहित्य का स्वर्णयुग कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग किसको कहा जाता है? भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिंदी साहित्य को आ, क्या कहा जाता है? स्वर्णयुग कहा जाता है। किसका? हिंदी साहित्य का। यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। और मुद्दे क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, आइए समझते हैं थोड़ा सा। और प्रश्न क्या है आपका कि भक्तमाल किसकी रचना? तो भक्तमाल किसकी है? नाभादास। भक्तमाल किसकी भैया? भक्तमाल आपकी किसकी रचना? नाभादास की। ऑप्शन इसका एक करेक्ट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है निर्गुण। अगला प्रश्न क्या? दसवां प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों कि निर्गुण धारा को ज्ञानाश्रयी शाखा का नाम किसने दिया है? निर्गुण धारा को ज्ञानाश्रयी का जो नाम दिया है वह आपकी किसने दिया है? तो निर्गुण धारा को ज्ञानाश्रयी का जो नाम दिया है आचार्य शुक्ला जी ने दिया है, हिंदी साहित्य के सबसे बड़े आलोचक। किसने दिया है? रामचंद्र शुक्ला जी ने। अगला प्रश्न है दसवां नंबर की भूषण के आश्रयदाता कौन थे? तो भूषण के आश्रयदाता कौन थे? शिवाजी थे। कौन थे भैया? भूषण के आश्रयदाता कौन थे? शिवाजी। शिवा बावनी से लेकर कितनी रचनाएं इन्होंने करी हैं? बहुत सारी रचनाएं लिखी। शिवा बावनी, छत्रसाल दस, तमाम सारी रचनाएं किसने लिखी है? भूषण ने लिखी है। किसने लिखी? भूषण ने लिखी। यह बात आप ध्यान रखेंगे। तो भूषण जो है किसके? शिवाजी के कौन थे? आश्रयदाता थे। यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चले, भूषण संबंधित वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, तो इसको आप देख लेंगे कि भूषण के बारे में क्या क्या चीज़ें जो है आपके जो है पाठ्यक्रम में हैं। वैसे जो है आपसे बात करें भूषण जी के बारे में, तो भूषण जो है महाकवि भूषण का जन्म कब हुआ था? तो महाकवि भूषण का जन्म 1613 ईस्वी में हुआ था। मृत्यु कब हुई थी? 1705 ईस्वी के आसपास हुई थी। ओके, ध्यान रखेंगे। और भूषण के पिता का क्या नाम था? तो रत्नाकर या फिर रतिनाथ नाम था इनका। कहीं कहीं पर रत्नाकर मिलेगा, कहीं कहीं पे आपको रतिनाथ मिलेगा, जो भी मिले आप ऑप्शन में लगा दीजिएगा। ठीक है, कवि त्रयी में या शामिल है। कवि त्रयी में कौन कौन से शामिल है? केशव बिहारी और महाकवि भूषण जो हैं, या वेद त्रयी कवि त्रयी में शामिल हैं। कवि त्रयी एक समय जो है रीति काल के उन कवियों की श्रृंखला बनाई गई थी कि जो सबसे महान कवि थे। जैसे छायावाद में वेद त्रयी के नाम से, वेद त्रयी में कौन है? तो छायावाद के वेद मतलब सॉरी छायावाद के कवि त्रयी में जो है प्रसाद पंत निराला है, महादेवी मतलब महादेवी वर्मा नहीं है, तो छायावाद के चार स्तंभों में से हो जाते हैं प्रसाद पंत निराला और महादेवी वर्मा। लेकिन वेद त्रयी मतलब सॉरी कवि त्रयी में आपका कौन है? कवि त्रयी में सबसे महत्वपूर्ण कवि छायावाद के तो जयशंकर प्रसाद सुमित्रानंदन पंत और निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। ओके, ध्यान रखें छायावाद के। लेकिन अगर बात करूँ रीतिकाल में, तो रीतिकाल में वेद कवित्रयी में आपके केशवदास, बिहारी लाल और महाकवि भूषण है। ओके, ध्यान रखेंगे, हमने महाकवि भूषण के बारे में बता दिया। ये काव्य कुंज ब्राह्मण थे, कौन थे? आपसे पूछा जाता है कि जो है महाकवि भूषण किस जाति के थे, तो काव्य कुंज जो है ये ब्राह्मण के जो है घराने से बिलोंग करते थे। कानपुर तिकवापुर में इनका जन्म हुआ था। ठीक, ध्यान रखेंगे। चिंतामणि और मतिराम किस काल के कवि थे पूछे, तो चिंतामणि और मतिराम भक्ति काल के कवि माने जाते हैं। ओके, ध्यान रखेंगे। चले आगे बढ़ते हैं। और महाकवि भूषण को कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? कवि भूषण की उपाधि, तो कवि भूषण की उपाधि रुद्र शाह ने दी थी। किसने दी थी? रुद्र शाह ने दी थी। ध्यान रखेंगे। आपसे पूछे कभी महाकवि भूषण किसके यहाँ पर रहे, तो शिवाजी के यहाँ पर तो रहे ही हैं, साथ ही साथ एक और राजा हैं उनके भी यहाँ पर भी रहे, साहू जी के यहाँ पर। ओके, ध्यान रखेंगे। तो साहू जी या फिर जो है आप जो है शिवाजी, दोनों आएगा, दोनों करेक्ट आंसर होते हैं। ओके, ध्यान रखेंगे। आपसे पूछे कि शिवाजी ने भूषण को किस पद पर रखा था, तो कवि कुल सचिव के पद पर रखा था। शिवराज भूषण के रचयिता कौन है? भूषण ही है, शिवा बावनी भूषण है। ठीक, ध्यान रखेंगे। और इनका जो है शिवराज भूषण जो है एक प्रकार से अलंकार ग्रंथ, तो पूछेगा निम्न में से कौन सा अलंकार ग्रंथ है, तो शिवराज भूषण जो है शिव भूषण का अलंकार अलंकार ग्रंथ है। ओके, ध्यान रखेंगे। शिवराज भूषण कृति में लगभग जो है आपको मिलेंगे 105 अलंकारों के लक्षण एवं उदाहरण आपको इसमें दिखाई पड़ेंगे। ओके, ध्यान रखेंगे। तो आपसे प्रश्न पूछता है कि शिवराज भूषण कृति में कितने अलंकारों के लक्षण एवं उदाहरण दिए गए हैं, तो 105 अलंकारों के लक्षण भी हैं और उदाहरण भी मौजूद हैं। ओके, ध्यान रखेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। तो भूषण से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो हमने आपको बता दिए। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। ओके, चलिए अगला प्रश्न की बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, ग्यारह नंबर प्रश्न है कि कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कबीर को वाणी का डिक्टेटर डिक्टेटर किसने कहा? तो कबीर को वाणी का डिक्टेटर जो कहने वाले विद्वान है आपके, वो कौन है भैया? तो कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहने आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी किसने कहा है? बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा भैया। किसने कहा? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा। क्या आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने क्या कहा? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा कि जो कबीर है वह कौन है? वाणी के डिक्टेटर हैं। ओके, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न है रमैनी का क्या अर्थ होता है? रमैनी का अर्थ हमने बताया था कि ऐसे पूछेगा कि रमैनी का क्या अर्थ होता है, तो रमैनी का अर्थ क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों? यहाँ पर देखिए, राम की पत्नी नहीं, राम राम रावण नहीं, रामायण, ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। का जो है रमैनी का क्या अर्थ होता है? रामायण। साक्षी का क्या, साखी का क्या अर्थ होता है? तो साक्षी होता है। और रमैनी का क्या अर्थ होता है? रामायण। और शब्द का क्या अर्थ होता है? शब्द। ओके, ध्यान रखेंगे, ये बीजक के तीन भाग होते हैं। आगे देखते हैं कबीर की पत्नी का क्या नाम था। देखिए प्रश्न पूछा कबीर की पत्नी का क्या नाम था, तो कबीर की पत्नी का नाम था लोई। क्या नाम था? लोई नाम था कबीर की पत्नी का। ओके, ध्यान रखेंगे, आगे बढ़ते हैं। ये सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं भैया, कबीर के गुरु कौन थे? तो कबीर के गुरु कौन थे आपके? रामानंद थे, वो कबीर के गुरु थे। ऑप्शन इसका एक करेक्ट है, रामानंद कौन थे? कबीर के गुरु थे। आगे बढ़ते पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए, पहला प्रेमाख्यानक काव्य ग्रंथ है कौन है? मृगावती जो है पहला प्रेमाख्यानक कवि मतलब ग्रंथ है। प्रेमाख्यानक कवियों में आपके शेख निसार हो गए और उसके बाद में मलिक मोहम्मद जायसी हो गए। इसी प्रकार से और भी जो है जो है कवि संकलित हैं जो कि जो है क्या करते थे, विरह वर्णन के लिए प्रेरित जाने थे, प्रेम आख्यानक। ओके, ध्यान रखें तो कवियों में शामिल है। तो मृगावती जो है प्रेमाख्यानक काव्य ग्रंथ जो है वो पहला काव्य ग्रंथ है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों सोलह नंबर की किस आलोचक क्या है, किस आलोचक ने घनानंद को साक्षात रस मूर्ति माना है? तो घनानंद को साक्षात रस मूर्ति किस आलोचक ने माना है? तो रामचंद्र शुक्ला जी ने ही माना है। ध्यान रखेंगे किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने घनानंद को साक्षात रस मूर्ति माना है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि जायसी ने जायसी ने नागमती वियोग वर्णन का प्रारंभ किस महीने से किया था? जायसी ने नागमती का जो वियोग वर्णन प्रारंभ किया था वह जेठ महीने से किया था। लिखा है कि तपैलाग अब जेठ अषाढ़ी, तो वहीं से शुरू होता है, जेठ महीने से जो होता है। जायसी जी ने नागमती वियोग वर्णन में जो है प्रारंभ किया है। बारह मासा कहा जाता है। बारह महीनों में जो है नागमती का जो राजा रतन सिंह है वो नहीं रहते हैं, तो उनके वियोग में जो है उनका क्या हाल होता है उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। ठीक, कि तपैलाग अब जेठ साड़ी सुआ काल होलेगा पीऊ, इस प्रकार से जो है वियोग वर्णन है। किसी दिन टाइम मिलेगा तो मैं बता दूंगा। हालांकि एक चैप्टर एक वीडियो अपलोड है, उसको देख लीजिएगा इसके व्याख्या खंड को लेकर के। आगे देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठारह नंबर मेरे प्यारे दोस्तों, अट्ठारह नंबर प्रश्न थोड़ा लंबा है, इसको ध्यान रखेंगे। अठारह नंबर प्रश्न देखिए कि यह अभिमत इनमें से किसका है? क्या यह अभिमत इनमें से किसका है कि Hindi sahitya के हजार वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह लेखक केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, वह कौन है? तुलसीदास है। यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है मेरे प्यारे दोस्तों? यह कथन है किसका? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। किसका है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को समझ लेते हैं। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, पद्मावत की कथा के अनुसार सुल्तान अलाउद्दीन से पद्मावती के रूप सौंदर्य की प्रशंसा किसने करी है? तो पद्मावत की कथा के अनुसार सुल्तान अलाउद्दीन ने से पद्मावत के जो है रूप सौंदर्य की जो प्रशंसा करी है वो किसने करी है? राघव चेतन ने करी। किसने करी है? राघव चेतन ने करी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए भैया, अगला प्रश्न बीस नंबर देखिए, बीस नंबर प्रश्न आपके सामने है। बीस नंबर है कि हिंदुअन को वेद सम, क्या हिंदुअन को वेद सम यवन ही प्रकट कुरान और पंक्तियां रामचरितमानस के विषय में किसने कही है कि हिंदुओं को यह वेद के समान है और यवनों को यह कुरान के समान है। कौन? रामचरितमानस। यह कथन किसका? यह कथन किसका? रहीम दास जी ने कहा है। रहीम दास जी ने रामचरितमानस को पढ़ा और कहा कि यमन लोगों के लिए यह कुरान के समान ही पवित्र है और हिंदुओं के लिए यह वेद के समान पवित्र है। कौन? रामचरितमानस, जो तुलसीदास जी ने लिखा है। आगे देखिए अगला प्रश्न यहीं पे दिया हुआ है कि बरसई मघा झकोरी झकोरी, क्या लिखा है कि बरसई मघा झकोरी झकोरी, माघ का महीना आ चुका है, बादल मेघ मतलब जो बादल हैं वो उमड़ा उमड़ा रहे हैं, नीर घटा उमड़ी घटा, चखा ना हम चखनीर, और जो है नैना खेत सींचे सदा, और घटी घटी रहा शरीर। यह शेख निसार जी ने लिखा है कि इसके संबंध में यूसुफ जुलेखा में जुलेखा जब विरह वर्णन पढ़ते हैं आप तो उसमें, और कहीं ना कहीं पे यही चीज़ यहाँ पर जो है यही जायसी जी भी लिखते हैं। तो ये दोनों प्रेमाख्यानक कवि हैं। ओके, कि बरसहि मघा झकोरी झकोरी, माघ का महीना लग चुका है और पानी जो है बादल आप आसमान में छाए हुए हैं और खूब तरीके से पानी झकोरी झकोरी करके बरस रहा है। मतलब बरस मघा, माघ के महीने पानी खूब जो है झकोरी झकोरी करके बरसता है, मतलब लहरा पर लहरा बरसता है। तो वही बता रहे हैं कि मोर दुई नयन चुवई असुवरी, जिस प्रकार से माघ के महीने में झकोरी झकोरी करके पानी बरसता है। झकोरी झकोरी के मतलब होता है यहाँ पर ये अवधि का शब्द है, झकोर झकोर बरसत है कि खूब दुई दुई लहरा बरसत है, ये अवधि भाषा है। इसको हिंदी में समझिए, इसका मतलब होता है कि बरसे मघा मतलब माघ के महीने में जिस प्रकार से बारिश होती है कि लहरा पे लहरा, मतलब कि बहुत घनी बारिश होती है और मतलब तेज बारिश होती है, ठीक उसी प्रकार से मोर दुई नयन, मतलब मोर मतलब हमार, मेरे, दुई मतलब होता है दो युगल, और नयन मतलब होता है आँख। क्या नयन मतलब क्या होता है? आँख। संस्कृत में नयन ना या ना या ना, ये नयन मतलब होता है आत्मा, ठीक। नयनम छिदंत शस्त्राणि नयनम दहति पावका न चैनम क्लेदयन्ति आपो न शोषित मारुतः। यह नयन अलग होता है, यह संस्कृत का नयन है। लेकिन यहाँ पर जो नयन यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा नयन, ये नयन क्या है? आँख है। तो मुअर दुई नयन चुई अस ओरी, जिस जैसे माघ के महीने में खूब तेज बारिश होती है उसी प्रकार से मेरी दोनों आँखों से लगता है कि इसमें माघ का महीना मेरी आँखों में चल रहा है। और इस प्रकार से ये पानी जिस प्रकार से माघ के महीने बरसता है उस प्रकार से मेरी आँखों से बरसता है। यहाँ पर क्या की गई है? तुलना करी गई है। आँख से कभी ऐसी बारिश नहीं होगी जिस प्रकार से माघ के महीने में बारिश होती है। लेकिन हालांकि कभी जाने दो, वह कभी कल्पित था। आगे बढ़ते हैं। यह काव्य पंक्ति नागमती वियोग वर्णन खंड में वर्णित किस महीने से संबंधित है? तो भैया किस महीने से संबंधित है यह? तो यह जो है भादो महीने से संबंधित है। यह महीने किससे संबंधित है? भादो महीने से संबंधित है। यहाँ पर ध्यान रखेंगे यह किससे संबंधित है? भादो के महीने से संबंधित है। हालांकि मैं माघ महीना बोला था, माघ नक्षत्र, मघा नक्षत्र एक होता है। एक मिनट सुनिएगा, यहाँ पर माघ महीना हमने बोल दिया था, सॉरी उसके लिए मघा, मघा नक्षत्र, मघा, पूर्वा, ये सब नक्षत्र होते हैं। उत्तरा फाल्गुनी, हथिया, चिरैया, ये सब नक्षत्र होती हैं, ठीक, ये सब नक्षत्र होता है। तो इस नक्षत्र में बारिश बहुत ज़्यादा होती है। मैं मघा बोला, माघ में ठंडी पड़ती है। एक मिनट ध्यान रखिए, माघ में ठंडी पड़ती है, थोड़ा माइंड से फिसल गया था, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। इसके लिए कमेंटबाजी बिल्कुल भी मत करेंगे कि सर जी आपने ये बता दिया। तो माघ महीना कब चलता है? जनवरी फरवरी के आसपास माघ महीना चलता है। लेकिन जो भादव होता है, सावन के बाद में भादव होता है, जुलाई और अगस्त के महीने का जो समय काल है उसी में बारिश बहुत तेज मात्रा में होती है। तो भादव महीने सावन के बाद में भादव आता है, मतलब अगस्त का महीना, अगस्त लास्ट का वही होता है आपका भादों, और उसी में बारिश खूब अधिक मात्रा में होती है। तो ये भादों के बारे में बताया जा रहा है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। ओके, आगे देखते हैं।
नागमती के वियोग वर्णन संबंधित है और किसने लिखा है? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने। आगे देखो भैया, अगला कठिन काव्य को लिखा है बाईस नंबर प्रश्न की कठिन केशव को कठिन काव्य का प्रेत इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनकी रचना में क्या है? क्या है भैया? सरलता होती तो कहा ना जाता, माधुर्य होता तो भी ना है, भक्ति भाव होता तो भी ना कहा जाता उतना। लेकिन क्लिष्टता इनकी रचना में क्या है? क्लिष्टता मतलब कठिनता एक प्रकार से बोल सकते हैं। इनकी रचना में क्या है? क्लिष्टता है, इसीलिए केशव को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। आगे देखिए अगला, अगली, अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न तेईस नंबर देखिएगा। तेईस नंबर प्रश्न है कि तुलसीदास जी की, तुलसीदास जी ने रामलला नचहु कृति की रचना किस छंद में की है? तो सोहर छंद में करी। किसमें करी है? सोहर छंद में। अगला देखिए, सूरदास ही ब्रजभाषा के प्रथम कवि हैं और लीला गान का महान समुद्र सूरसागर ही उनका प्रथम काव्य है। ये कथन किसका है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी का है। सूरदास जी के संबंध में यह कथन कहा गया है। ध्यान रखेंगे, आपसे पूछे अगर कि आपसे पूछे कि सूर द्वारा प्रकृति का वर्णन कितने रूपों में है, तो चार रूपों में किया गया। कितने रूपों में किया गया है? चार रूपों में किया गया। ध्यान रखेंगे इतनी बात। ओके, अगर आपसे पूछे कि अष्टछाप के कवियों में सूरदास जी का कौन सा स्थान है, तो प्रथम स्थान है। ध्यान रखें, सूरदास जी से संबंधित यहाँ प्रश्न पूछा जाता है। आपसे पूछे कि सूरदास जी का जन्म कब हुआ था, तो संवत पंद्रह सौ पैंतीस मतलब विक्रमी में हुआ था। अब पंद्रह सौ पैंतीस से अगर आप जो है सत्तावन घटा देंगे तो घटा दीजिए सत्तावन, ईस्वी निकाल लीजिए। पंद्रह में से सात गए, आठ सात पंद्रह, आठ यहाँ पर बचेगा, यहाँ पे बचेगा बारह, बारह में से पाँच गए, सात पाँच बारह, सात, और यहाँ चौदह सौ अठहत्तर, चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। तो सत्तावन आप घटा करके ईस्वी सन निकाल सकते हैं। ओके, तो सूरदास जी का जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंतीस विक्रमी में हुआ था संवत। ओके, ध्यान रखेंगे चौदह सौ हमने क्या बताया था, अठहत्तर। ओके, ध्यान रखेंगे आठ सात पंद्रह, हाँ ठीक है। सूरदास जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? रुनकता नामक ग्राम में हुआ था। आपसे पूछे थे कि कहाँ पर हुआ था, तो रुनकता नामक ग्राम में हुआ था। सूरदास जी के जो है गुरु कौन थे? तो वल्लभाचार्य थे। वल्लभाचार्य के पुत्र कौन थे पूछे, विट्ठलनाथ थे। इन्हीं विट्ठलनाथ ने जो है अष्टछाप के कवियों का संग्रह किया था। इसी अष्टछाप में जो सूरदास जी थे उस वो, वो, वो प्रवर्तक थे, मतलब प्रवर्तक तो विट्ठलनाथ थे, लेकिन प्रथम कवि कौन थे? सूरदास जी थे। प्रमुख कवि सूरदास जी थे। ओके, ध्यान रखें सूरदास जी किस शाखा के कवि हैं? तो कृष्ण भक्ति शाखा के कवि हैं, यह बात भी ध्यान रखेंगे। सूरदास जी की कुल कितनी मुख्य रचनाएँ हैं? तो तीन रचनाएँ हैं, ठीक, ध्यान रखेंगे। आपसे पूछे कि सूरसागर किसकी रचना है? तो सूरदास जी जी की रचना है। सूरसागर में कितने पद हैं पूछे तो सवा लाख से अधिक पद उसमें संकलित हैं। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। ये सब जो है प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण थे जो कि आपको हमने बता दिए। चले आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। साहित्य लहरी की विषय वस्तु क्या? नायिका भेद पर साहित्य लहरी जो है, जो है आधारित है। तो आपसे प्रश्न पूछता है कि नायिका भेद पर आधारित जो कौन सी सूरदास की रचना, तो कौन सी है? सूर, मतलब हमने साहित्य लहरी। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है भैया, सूरदास जी ही सूरदास ही ब्रजभाषा के प्रथम कवि हैं और लीला गान का जो है महान समुद्र सूरसागर ही उसका प्रथम काव्य है। कथन किसका है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी का है। आगे बढ़ो भैया। आगे सूफी प्रेमाख्यानक, क्या सूफी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के आदि कवि हैं? तो आदि कवि कौन है? सू जो है सूफी काव्य परंपरा के तो मुल्ला दाऊद हैं। कौन है भैया? मुल्ला दाऊद हैं। ये कौन है? आदि कवि हैं। कुतुबन, मंझन, उस्मान, ये सब भी कहीं ना कहीं पे आते हैं, लेकिन जो मुल्ला दाऊद हैं ये जो है प्राचीन आदि कवि हैं, सबसे प्राचीन कवि। ओके, आगे बढ़ते तो मुल्ला दाऊद हो गए आपके। आगे बढ़ो भैया, अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर की, छब्बीस नंबर क्या प्रश्न है कि हिंदी का कौन सा कवि समाज सुधारक पहले और भक्त और कवि बाद में है? तो कौन है भैया? कबीर जो है पहले क्या है? समाज सुधारक हैं, उसके बाद में क्या है? भक्त हैं, उसके बाद में फिर कवि हैं। ओके, आगे बढ़िए। अगला सत्ताईस नंबर प्रश्न आपके सामने कि रामचरितमानस की भाषा क्या है? रामचरितमानस की भाषा कौन नहीं जानता? अवधि भाषा में लिखा है। कितने कांड है? सात कांड है। ठीक है, ऐसे पूछा था आपसे प्रश्न। तो अवधि भाषा में लिखी गई और कैसी अवधि है? तो इनकी अवधि जो है तत्समनिष्ठ अवधि है। ठीक, मतलब तत्सम शब्दावलियों का प्रयोग है, संस्कृतनिष्ठ भाषा का प्रयोग है इनकी अवधि में तुलसीदास जी की। जबकि आपसे पूछेगा कि जो है जो आपका पद्मावत है उसकी अवधि कैसी है, वह किस अवधि में? तो वह ठेठ अवधि में। ओके, आगे बढ़िए। अकबर का दरबारी कवि कौन था? तो अकबर का दरबारी कवि दरबारी कवि कौन था? हमने बताया था अकबर के नवरत्नों में से कौन थे? रहीम दास थे। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अगला देखिए उनतीस नंबर, रामचंद्रिका में कुल कितने प्रकाश यानी खंड हैं? रामचंद्रिका में कुल कितने हैं? उनतालीस प्रकाश या उनतालीस खंड आपके सामने दिखाई पड़ेंगे। रामचंद्रिका किसकी रचना? केशवदास की रचना, छंदों का अजायब घर इसी को कहा जाता है। ठीक, आगे बढ़ते तीसवा नंबर प्रश्न है आपका कि तीसवा गऊ घाट नामक स्थान में इनमें से किस कवि का संबंध है? गऊ घाट नामक स्थान से इनमें से किस कवि का संबंध है? गऊ घाट से, तो सूरदास जी का संबंध है किससे? गऊ घाट से। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न इकतीस नंबर है, ये कठिन काव्य का प्रेत इनमें से किसको कहा जाता है? किसको किसने कहा है? तो कठिन काव्य का प्रेत केशवदास को तो कहा जाता है। यहाँ पर देखिए कबीर दास को आचार्य, ये गलत पहले ऑप्शन हो गया। अब यहाँ पर जो है विजय विजय पाल सिंह ने नहीं कहा था और श्याम सुंदर दास ने भी नहीं कहा था। एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट रुकिएगा। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ तो केशवदास को जो है ना श्याम सुंदर दास ने कहा था ना विजयपाल सिंह ने कहा था। कहा था किसने? आचार्य शुक्ला जी ने कहा था। तो कबीर को कहा नहीं था, तो एक ऑप्शन बचा केशवदास को। तो केशवदास को आचार्य शुक्ला जी ने क्या कहा था? तो ऐसे आपको अधिक उधर प्रश्नों को ऐसे करना है इन सभी प्रश्नों को कि भैया देखो कबीरदास को कहेंगे नहीं, कहा था नहीं, छंदों का प्रयोग किसको आया था? कभी कठिन काव्य का प्रयोग केशवदास को। अब ये नहीं पता माने थे रामचंद्र शुक्ला जी ने कहा था, विजयपाल ने कहा था, तो आप बता सकते हैं कि क्योंकि शुक्ला जी सबसे बड़े आलोचक है तो वही कहेंगे, अधिकतर चीज़ें वो कहेंगे, तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी तो नगेंद्र कहेंगे। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है, यानी केशवदास को आचार्य शुक्ला जी ने कहा था कठिन काव्य का प्रेत। आगे बढ़ो, अगला है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला है बत्तीस नंबर प्रश्न। बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए, बत्तीस नंबर प्रश्न है कि पद्मावत और रामचरितमानस में क्या प्रश्न है अगला मेरे प्यारे दोस्तों। अगला प्रश्न है कि पद्मावत और रामचरितमानस में प्रयुक्त अवधि भाषा में क्या अंतर है? तो अवधि भाषा में क्या अंतर है? हमने आपको बताया कि जो पद्मावत है उसमें ठेठ अवधि का प्रयोग हुआ है और रामचरितमानस में क्या है? परिनिष्ठित अवधि का प्रयोग, मतलब संस्कृतनिष्ठ अवधि है, तत्सम शब्दावली है। तो ऑप्शन इसमें सी में दिया है यहाँ पर ऑप्शन में कि ठेठ अवधि तथा रामचरितमानस में परिनिष्ठित मतलब परिनिष्ठित अवधि का प्रयोग किया गया है। आगे देखो भैया, अगला प्रश्न है आपका तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न देख लीजिए मेरे प्यारे दोस्त। तैंतीस नंबर है कि जिस कवि में कल्पना की सम, समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी उतना ही वह मुक्तक रचना में सफल होगा। बिहारी के संबंध में यह कथन किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ला ने कहा। क्योंकि रामचंद्र शुक्ला ShuklaStudyPoint sahitya के सबसे बड़े आलोचक हैं, वैज्ञानिक आलोचक हैं, इसलिए यही अधिकतर बातों को कहते हैं। ओके, और इनकी बातें मान्य भी होती हैं। आगे देखिए, अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर मेरे प्यारे दोस्त। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि यह अभिमत कथन किसका है कि रामचंद्रिका में केशव को सबसे अधिक सफलता मिली है संवादों में? मतलब राम रामचंद्रिका जो इनकी रचना केशवदास की, जिसको छंदों का अजायब घर कहा जाता है, इसमें जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने बताया कि रामचंद्रिका में केशव को सबसे अधिक जो सफलता मिली है संवादों में मिली है, मतलब कथोपकथन में मिली है। संवाद योजना, संवाद शैली का प्रयोग इसमें अधिक मात्रा में आपको मिलेगा। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि नगरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्र, जो प्रकाशित होती थी कबीर ग्रंथावली के संपादक कौन है? डॉक्टर श्याम सुंदर दास है। कौन? डॉक्टर श्याम सुंदर दास। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न देखिए कि अंग अंग तरंग उठे दुत की परिहय मनरूप अभय जो है धर चय, इस काव्य पंक्ति के रचनाकार कौन है? घनानंद है। ओके, कौन है? घनानंद। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। यह बात ध्यान रखें, घनानंद कौन है? घनानंद है। ओके, ध्यान रखेंगे घनानंद क्या है भैया? घनानंद प्रेम के पीर कवि के नाम से घनानंद को जाना जाना जाता है। यह बात आप ध्यान रखेंगे। तो घनानंद के बारे में अगर आपसे प्रश्न पूछे तो आप बड़ी आसानी से बता सकते हैं। घनानंद को प्रेम का प्रेम का पीर कवि कहा जाता है। घनानंद से पूछे आपसे किस काल के कवि थे, तो घनानंद आपके रीति काल के कवि हैं। ठीक, ध्यान रखेंगे। घनानंद का जन्म कब हुआ था? सत्रह सौ छियालीस विक्रमी के आसपास हुआ था संबत, और मृत्यु कब? अठारह सौ सत्रह विक्रमी के आसपास हुई थी। घनानंद किस कुल से संबंधित थे? तो कायस्थ कुल से संबंधित थे, यह ध्यान रखेंगे। और घनानंद की रचना में आप इश्कलता है, इनकी रचना फेमस सबसे, इश्कलता, सुजान चरित, ओके, ये सब रचना इनकी फेमस है। ओके, सुजान चरित किसकी रचना पूछे तो घनानंद की ही रचना है। और आपसे पूछे कि इनका देहावसान कब हुआ, अठारह सौ सत्रह संवत में हुआ था।
विक्रमी में हुआ था और ये मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में जो है मीर मुंशी के पद पर कार्य करते थे। और घनानंद का अगर आपसे पूछे घनानंद का जो उत्तरकालीन जीवन बीता वो कहाँ पर बीता, मतलब पचास साल के बाद वाला जीवन, तो वृंदावन में आपका बीता। घनानंद वियोग श्रृंगार के कवि हैं। विरह लीला मतलब किसकी रचना है अगर आपसे पूछे तो विरह लीला किसकी रचना है, क्योंकि प्रेम का पीर का कवि घनानंद को कहा जाता है। और घनानंद ही प्रेम किए थे किससे, जो है सुजान नामक वैश्या से, सुजान नामक नर्तकी से। तो यह कहीं ना कहीं पे जो है ये वियोग श्रृंगार में रचनाएं लिखते थे। श्रृंगार रस एक होता, श्रृंगार रस के दो भाग होते हैं, एक संयोग श्रृंगार एक वियोग श्रृंगार। तो वियोग श्रृंगार जो है उसमें जब नायक और नायिका बिछड़े हुए होते हैं तो उस पल का जो वर्णन करता है तो उसी को हम वियोग श्रृंगार के नाम से जानते हैं। संयोग श्रृंगार कब होता है, जब पैचअप होता है, मतलब कि जब प्रेम, प्रेमी और प्रेमिका आपस में मिले हुए होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, उसको हम कहते हैं कि हाँ ये जो है श्रृंग संयोग श्रृंगार की उत्पत्ति यहाँ पर हो रही है। ओके, घनानंद किस संप्रदाय के कवि थे, तो घनानंद किस संप्रदाय के हैं, निम्बार्क संप्रदाय के कौन से हैं, निम्बार्क संप्रदाय के हैं। तो आपसे पूछेगा कि निम्बार्क संप्रदाय से होते हुए भी इन्होंने जो है घनानंद से मतलब निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित होने के बावजूद भी घनानंद किसको नहीं भूल पाए, तो प्रेयसी सुजान को भी नहीं भूल पाए थे, ध्यान रखेंगे इतनी बात। ओके, चलिए आपसे और पूछे, अगर आपसे पूछे आपसे पूछे मेरे प्यारे दोस्तों, प्रेम सरोवर के रचनाकार कौन है, घनानंद है। सुजान चरित्र घनानंद है उसके रचयिता भी, ध्यान रखेंगे। रीति मुक्त धारा के कवि हैं कौन, घनानंद, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए रीति मुक्त के और कौन है, आलम और बोधा भी हैं। आलम और बोधा, आलम तो ऐसे हैं कि इन्होंने, आलम इनका नाम नहीं था, आलम एक ब्राह्मण थे और इन्होंने एक जो है मुस्लिम लड़की से प्रेम किया और प्रेम करने के बाद में अपना ना धर्म परिवर्तन करवा लिया, इतने ज़्यादा प्रेमी थे ये लोग। तो जो है आपके जो ये बोधा, आलम और घनानंद है, ये सब प्रेम के पीर के कवि, मतलब कि एक प्रकार से घनानंद ज़्यादा फेमस है, लेकिन बाकी जो बोधा हैं, आलम है, ये भी जो है खूब प्रेम किए थे। ओके, यह बात भी ध्यान रखेंगे। घनानंद के दीक्षा गुरु कौन है, तो घनानंद के दीक्षा गुरु वृंदावन देव हैं। कौन है, वृंदावन देव हैं। अगर पूछे गए जो है घनानंद के जो कवित्व और समय, मतलब घनानंद के कवित्व समयों की संख्या कितनी मानी जाती है, तो सात सौ बावन के आसपास की संख्या मानी जाती है। ओके, ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा था कि घनानंद की प्रेयसी कौन थी, तो वैश्या थी, उसका क्या नाम था, सुजान था। ओके, ध्यान रखेंगे। चलिए, तो ये सब जो है आपसे प्रश्न पूछा जा सकता था घनानंद संबंधित, जो कि हमने आपको बता दिया। ओके, ध्यान रखेंगे। आ, मीठे मीठे बोली बोली ठगी पहले तो तब, ऐसे जो है इसमें रचनाएं मिलेंगी आपको। हमें सूल सोलन सो क्यों हो न भुलाए हैं, ये सब रचनाएं जो है, तुम तो निपट निर्दयी गई भूली सुधी, ये सब रचनाएं जो है, ये सब पंक्तियां जो है इन्हीं की हैं। ओके, हे हीन भय जल मीन अधीन कहाँ कछुको अकुलानि समाने, जिस प्रकार से मछली जो होती है, या फिर नीर सनेही कलाय कलंक निराश हवै कायर त्यागत प्राणय, ठीक, कि कायर लोग प्राण त्यागते हैं। रीतिकालीन सब रचनाएं हैं जो कि जो है घनानंद से संबंधित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को समझ लेते हैं। अगले मुद्दे को और समझते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अगला है सैंतीस नंबर प्रश्न देखिए।
सैंतीस नंबर प्रश्न है आपका क्या है कि महाकवि जायसी ने पद्मावत की रचना कब शुरू की थी? तो कब थी? हिजरी संवत जो है सत्रह सौ, सॉरी, नौ सौ सैंतालीस में। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर कि लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके। बुद्ध देव समन्वयकारी थे, गीता में समन्वय की चेष्टा है और तुलसीदास भी समन्वयकारी थे। यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है, किसका? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। ओके, ध्यान रखेंगे। और बहुत लोगों ने जो है मिस जो है जॉर्ज ग्रियर्सन ने तो यहाँ तक कह दिया कि तुलसीदास मतलब भगवान बुद्ध के बाद में जो है एशिया के रूप में देखें तो मतलब भारत का सबसे बड़ा जो लोकनायक है वह कौन है? तुलसीदास जी ही हैं। अगला प्रश्न देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर है कि सूरदास का साहित्य क्या है? अगला उनतालीस, सूर सूरदास का साहित्य कभी जन्मांध व्यक्ति का लिखा साहित्य नहीं हो सकता। यह अभिमत इनमें से किसका? तो डॉक्टर ब्रजेश्वर वर्मा का है। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, चालीस नंबर प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों कि आपके पाठ्यक्रम में संकलित रामचरित मानस से संबंधित प्रसंग उसके किस कांड से लिया गया है? तो आपके पाठ्यक्रम में संकलित रामचरित मानस से संबंधित प्रसंग जो है उसके किस कांड से लिया गया? बाल कांड से लिया गया। ऑप्शन इसका कौन सा करेक्ट है? ऑप्शन इसका मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने। अगला प्रश्न क्या है मेरे प्यारे दोस्त? अगला प्रश्न है आपका इकतालीस नंबर कि रामायणी की रचना कबीर ने किस छंद में करी है? तो रामायणी की रचना किस छंद में करी है? दोहा और चौपाई में हमने आपको बता भी दिया था। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। अगला देखते हैं बयालीस नंबर प्रश्न है। बयालीस नंबर प्रश्न क्या है कि इनमें से किस साहित्यकार ने वो जो है उत्तर मध्यकाल के लिए श्रृंगार काल नाम दिया है? तो पंडित विश्वनाथ प्रसाद जी ने जो किया जो है उत्तर जो मध्यकाल था, मध्यकाल को दो भागों में बांटा था। मध्य से एक मान लीजिए आदिकाल, एक मध्यकाल, एक जो है आधुनिक काल। तो जो आदिकाल है उसमें भी कई फाड़ है, नाथ साहित्य और सिद्ध साहित्य, ठीक तमाम सारे हैं, उसको मैं चर्चा करूँगा चर्चा करूँगा। वो उस, उसको वीर गाथा काल के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर मध्यकाल जो था मतलब मध्यकाल जो था उसको एक दो भागों में बांटा हमने, पूरब मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। पूरब मध्यकाल में आपको उसको भक्ति काल कहते हैं, उत्तर मध्यकाल को आप रीति काल के नाम से जानते हैं। तो इसी रीति काल को श्रृंगार काल के नाम से जाना था, बताया था किसने कि पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने कहा कि इसको जो है क्या कहा दिया जाता था, इन्होंने श्रृंगार काल के नाम से कहा था। अगला देखते हैं, एक लोगों ने तो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा नहीं, बहुत सारे लोगों ने लिखा, तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग नाम भी दिए थे। जब जिनमें से सबसे ज़्यादा तर्क संगत की मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा तर्क संगत किसका बैठता है? रामचंद्र शुक्ला जी का। आगे देखते हैं तिरालीस नंबर प्रश्न है कि उत्तर भारत में भक्ति को महान आंदोलन के रूप में चलाने का श्रेय किसको है? रामानंद को है। किसको है? रामानंद को है। अगला प्रश्न देखते हैं चौवालीस नंबर प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, चौवालीस नंबर प्रश्न है आपका क्या है? चौवालीस नंबर प्रश्न है क्या है चौवालीस नंबर प्रश्न?
देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, चौवालीस नंबर प्रश्न है कि भक्ति काल Hindi sahitya का स्वर्णयुग है, यह कथन इनमें से किस हिंदी साहित्य के इतिहास लेखक का है? तो भक्ति काल Hindi sahitya का स्वर्णयुग है या किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने कहा। और जो बात रामचंद्र शुक्ला जी कहते हैं वो जान लीजिए ब्रह्मा जी की लकीर है, उसको काटने वाला कोई नहीं होता। कभी कभी इनकी बातों में हस्तक्षेप करते थे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ओके, बाकी और इनकी रचनाओं मतलब इनकी बातों को कोई काटता पीटता नहीं था। आगे देखते हैं पैंतालीस नंबर प्रश्न है। अगला है कि हिंदी में लक्षण ग्रंथों की परिपाटी पर रचना करने वाले जो सैकड़ों कवि हुए हैं वे आचार्य कोटि में नहीं आते हैं, वे कवि ही हैं। किस कथन मतलब किस विद्वान कथन है? तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने यह कथन कहा। अगला है तुलसी को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति किसने कहा है? तो बीसेंट स्मिथ ने। बीसेंट स्मिथ कौन है? इतिहासकार हैं। इन्होंने कहा बीसेंट स्मिथ ने कि मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति के रूप में बताया है बीसेंट स्मिथ ने किसके? तुलसीदास जी को। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला है सैंतालीस नंबर की पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, उक्ति विट्ठल नाथ ने किसकी मृत्यु पर कहा था? तो किसकी? सूरदास जी की मृत्यु पर कहा था कि जो है पुष्टि मार्ग का जहाज जात है, विट्ठल नाथ ने कहा था। विट्ठल नाथ कौन है? वल्लभाचार्य के पुत्र हैं। वल्लभाचार्य कौन है? सूरदास जी के गुरु हैं। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं अड़तालीस नंबर, कहा मानसर चाह सो पाई पारस रूप यहाँ लगी आई, पंक्ति किसकी है? तो पंक्ति किसकी है भैया? जायसी जी की है। किसकी है? जायसी की। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। आगे देखते हैं, कहाँ मानसर चाह सुपाई पारस रूप यहाँ लगी आई। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है Hindi sahitya के इतिहास लेखन का सबसे पहला प्रयास किसने किया था? तो गारसा तासी ने। किसने किया था? गारसा तासी ने किया था। ऑप्शन इसका ए करेक्ट है। ओके, हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने भी लिखा है, शिव सिंह सेंगर ने लिखा है, मिश्र बंधु ने लिखा है, नगेंद्र ने लिखा, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी लिखा, सभी लोगों ने लिखा है। लेकिन सबसे पहले जो लिखने का प्रारंभ किया था तो गारसा तासी ने लिखना प्रारंभ किया था। अगला देखते हैं पचास नंबर प्रश्न देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, पचासवां प्रश्न आपका है। पचास नंबर प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों कि अकबर के नवरत्नों में से एक कौन है? हमने बताया था अकबर के नवरत्नों में से एक कौन है? रहीम दास है। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है? इक्यावन नंबर की घनानंद के प्रेम की कसौटी क्या थी? तो घनानंद के प्रेम की जो कसौटी थी वह बीरा थी। कौन थी? बीरा। अर्थात जो प्रेम की इन्होंने रचनाएं लिखी हैं वह बीरा पर लिखी घनानंद ने। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। बावन नंबर प्रश्न है, रूपकों रूपकों का बादशाह किसे कहा जाता है? तुलसीदास को। ध्यान रखेंगे, हमने अभी भी बताया था। ये प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछा जा रहा है, ध्यान रखेंगे। अब बावन नंबर प्रश्न देखिए, रीति मुक्त कवि नहीं है। रीति मुक्त कवि कौन नहीं? बिहारी जो है वह रीति मुक्त कवि नहीं है, या रीति सिद्ध कवि है। कौन है? रीति सिद्ध कवि है। ना तो रीति मुक्त मुक्त कवि है बिहारी, ना रीतिबद्ध कवि हैं। यह कैसे है? रीति मुक्त कवि है। मतलब ये सारी चीज़ें जानते थे बिहारी जी, सारी चीज़ें जानते थे और उन सारी चीज़ों को जानते हुए भी इन्होंने जो है तमाम सारी रचनाएं करी, लेकिन मतलब ज़्यादा जो है ना लक्षण ज़्यादा दिए अपने में, ना ज़्यादा उदाहरण दिए, सीधे सीधे बातों को कहा। गागर में सागर भरने का काम किया बिहारी ने। तो आपसे पूछेगा गागर में सागर भरने का काम किसने किया? तो बिहारी लाल ने किया है। बिहारी लाल जो है रीतिकाल के कवि हैं। रीतिकाल की किस शाखा के हैं भैया? तो रीति मुक्त शाखा के हैं। बिहारी का जन्म कब हुआ था? संवत सोलह सौ बासठ विक्रमी में हुआ था।
बिहारी द्वारा रचित मात्र एक ग्रंथ का नाम बिहारी सतसई है। बिहारी सतसई में कितने छंद है पूछे तो 726 छंद इनके बिहारी सतसई में आपके संकलित हैं, ध्यान रखेंगे। और बिहारी के दोहों में किस अलंकार का प्रयोग सर्वे सर्वाधिक मात्रा में हुआ है तो अनुप्रास अलंकार इनके छंदों में बहुत मात्रा में हुआ है। गागर में सागर भरा है इन्होंने, ठीक है। बिहारी का जन्म कहाँ पर हुआ था तो ग्वालियर में हुआ था, ध्यान रखेंगे इतनी बात। बिहारी किस कुल के कुल में जो है जन्म लिए हैं तो ब्राह्मण कुल में इनका जन्म हुआ है। बिहारी का प्रमुख रस क्या है तो श्रृंगार रस इनका जो है क्या है प्रमुख रस के रूप में हमारे सामने आता है। रीतिकाल का प्रतिनिधि कभी किसे कहा जाता है? बिहारी को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। रीतिकाल का कवि किसे कहा जाता है? बिहारी को कहा जाता है। सतसैया के दोहरे जौ नामक के तीर देखन में छोटा लगे घाव कर गंभीर, यह दोहा किससे संबंधित रखता? तो बिहारी संबंधित है, बिहारी सतसई से है, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए तो ये सारे मुद्दे आपके समझ में आ गए। बिहारी के पिता का क्या नाम था? केशवदास। वो केशवदास नहीं, केशवदास बिहारी के पिता का नाम था। ओके, ध्यान रखेंगे, इतनी बात क्लियर हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, ये सब ब्रजभाषा की रचनाएं हैं। और श्याम हरित दुति होए, ठीक, ये सब किसकी रचनाएं हैं? सब बिहारी की रचनाएं हैं। और जातन की झाई परे श्याम हरित दुति दुति होए, ये सब रचनाएं किसकी है? ये सब रचनाएं जो है इन्हीं की हैं, बिहारी जी की है। ओके, ध्यान रखेंगे। चलिए, नी की दई अनाकनी फीकी परी गुहार, पंक्ति किसकी? बिहारी की है। सब प्रश्न पूछा आता है एग्जाम में। अनाकनी का अर्थ पूछा आता है कभी कभी, अनसुनी उसका अर्थ होता है। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। चले आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। तो इतनी बात क्लियर हुई, बिहारी संबंधित प्रश्न आपका क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, तो रीति मुक्त काव्य मतलब रीति सिद्ध काव्य धारा के हैं, ठीक, ध्यान रखें बिहारी। जबकि जो आपके, एक मिनट रुकिएगा, जो रीति मुक्त कवि यहाँ पूछा गया, रीति मुक्त कवि नहीं है तो रीति मुक्त कवि बिहारी नहीं है। जबकि बोधा, आलम और ठाकुर क्या है, ये रीति मुक्त हैं। बाकी जो आपके और भी कवि हैं जैसे कि बिहारी के अलावा घनानंद वगैरह हो गए, और भी ऐसे लोग घनानंद से नहीं और एक और तमाम सारे कवि आपके ऐसे रीति सिद्ध में जो है आपके जो है मैं किसको बताऊँ, रहीम हो गए, और भी तमाम सारे लोग हैं, वो सारे के सारे किसके हैं, रीति मुक्त के हैं। ओके, आश्रयदाताओं की प्रशंसा करना, केशवदास हो गए, और उसके बाद में भूषण हो गए, ये सब हो गए। ओके, मतिराम हो गए, ये सब आपके कैसे हैं, रीति मुक्त, रीति बद्ध के हैं। रीतिबद्ध मतलब रीतियों से बधे हुए रहते थे कि जो रीति में जो परंपरा है उसी के हिसाब से लिख रहे थे। लेकिन रीति मुक्त में आपके आलम, ठाकुर और बोधा ये लोग रीति रीतियों से मुक्त होकर के रचनाएं करते थे, किसी का दबाव किसी के प्रेशर नहीं, बंधन मुक्त होकर के रचनाएं करते थे। और यहीं पर जो बिहारी जी हैं या रीति सिद्ध थे, मतलब कि रीतियाँ तो जानते थे, सारी चीज़ जानते थे, अलंकार छंद सब जानते थे, रस रससते अतोइत रसाः अलंकरोति इति अलंकारा सब जानते थे, लेकिन ये लिखते नहीं थे। ओके, आगे बढ़ते। तुलसीदास जी के मित्र कौन थे? हमने बताया था रहीमदास जी तुलसीदास जी के मित्र थे।
आगे देखिए तुलसीदास जी की रचना प्रथम रचना कौन सी थी? तुलसीदास जी की प्रथम रचना कौन सी थी भैया? बैराग्य संदीपनी इनकी प्रथम रचना थी। कौन सी? बैराग्य संदीपनी इनकी प्रथम रचना थी। ध्यान रखेंगे बैराग्य पहले लिया था इन्होंने। ध्यान रखेंगे जब इन्होंने कहा था किसने, रत्नावली ने, इनकी पत्नी ने कि अस्थि चरम में देह मम तामय ऐसी प्रीति, तो इन्होंने क्या किया, घर छोड़ दिया था और क्या लिया था, बैराग्य ले लिया था। तो उसी समय इन्होंने रचनाएं लिखी बैराग्य संदीपनी। ऑप्शन इसका एक करेक्ट है, पहली रचना इसकी यही है। ओके, मतलब तुलसीदास जी की यही है इनकी रचना। आगे देखते हैं पचपन नंबर प्रश्न है कि तुलसीदास को मानस का राजहंस मतलब मानस का हंस किसने कहा? तो मानस का हंस किसने कहा था? अमृत लाल नागर ने कहा था। अमृत लाल नागर ने, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अमृत लाल नागर ने क्या कहा था तुलसीदास जी को? क्या कहा था तुलसीदास जी को? अमृत लाल नागर ने कहा था क्या? अमृत लाल नागर ने कहा कि मानस का हंस। तो मानस का हंस कौन है? तुलसीदास है। आगे बढ़िए भैया, अगला है सूरदास किस रस का कोना कोना झांक कर आए हैं? तो जो सूरदास है वो वात्सल रस का जो है कोना कोना झांक करके आए हैं। तो आपसे पूछेगा वात्सल रस के सम्राट कौन है? वात्सल सम्राट सूरदास है। कौन है? वात्सल सम्राट। रूपक के बादशाह कौन है? तुलसीदास हैं। प्रेम के पीर के कवि कौन है? घनानंद हैं। ठीक, बिहारी कौन है? गागर में सागर भरने का काम बिहारी ने किया है। कठिन काव्य के प्रेत कौन है? केशवदास है। ध्यान रखेंगे इतनी बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। आखिरी कलाम के रचनाकार कौन है? आखिरी कलाम के रचनाकार कौन है? जायसी हैं। जायसी कैसे हैं भैया? ये प्रेमाख्यानक कवि के हैं। कौन है? प्रेमाख्यानक कवियों में से एक है। ओके, कबीर क्या है? कबीर पहले जो है, कबीर क्या है? बाणी के डिक्टेटर है। कौन है? बाणी के डिक्टेटर है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इनसे प्रश्न, ये सभी प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला अट्ठावन नंबर प्रश्न कि साखी शब्द का अर्थ क्या है? साखी शब्द का क्या अर्थ है? साक्षी हमने बता ही दिया था। शब्द का क्या अर्थ है? शब्द है। रामायणी का क्या अर्थ है? रामायण है। ओके, ये बीजक के भाग हैं। आगे देखते हैं बीजक किसकी रचना है? तो कबीरदास की। आगे देखिए उनसठ नंबर, बिहारी को किस विशेषता के कारण गागर में सागर भरने वाला कहा गया है? तो बिहारी की जो भाषा की समाज शक्ति जो है, इसी के कारण से बिहारी को गागर में सागर भरने का कार्य माना जाता है। क्योंकि इन्होंने अपनी भाषा में से एक इनकी जो है दोहा प्रचलित है कि कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात और भरे भवन में करत है नैनन ही सौ बात। यह जो इनकी रचना है कि एक नायक और नायिका है और भरे भवन मतलब कि सभी लोग उसके आस पड़ोस के लोग और उसके नाते रिश्तेदार उसके घर के लोग जो है मान लेते हैं एक लड़की और लड़की की दिखाई, लड़का और लड़की की दिखाई है, नायक और नायिका की दिखाई है। उसमें एक कमरा है, उसी कमरे में सभी लोग लड़के के पक्ष वाले भी बैठे हैं और कन्या पक्ष वाले भी बैठे हैं, दोनों लोग बैठे हैं। और उसमें नायक नायिका की आंखों में देखता है और नायिका नायक की आंखों में देखती है और आंखों आंखों में देखते से नयनाचार होता है और विभिन्न प्रकार की बातें करते हैं। कैसे कहते हैं, पहले जो नायक होता है वो कुछ बातें आंखों के माध्यम से कहता है, मतलब कि एक प्रकार से इसे आज कहते हैं आंख मारना, तो वो आंख मारता है तो कहता है, मतलब आंख मारने से कुछ कहता है, मतलब आंख मार करके कहता है कुछ बातें। तो कहत तो नायिका क्या होती है? नटत, नायिका नट जाती है।
तो क्या करती है, नट जाती है मतलब कि गुस्सा हो जाती है। तो गुस्सा हो जाती है तो जो नायक होता है क्या करता है, रीझत, मतलब कहात नटत रीझत, तो रिझाने का प्रयास कौन करता है, नायक करता है, मतलब कान पकड़ता है रीझत। फिर वो नायिका क्या होती है, खिंच जाती है, मतलब कि ठीक ठाक हो जाती है, खुश हो जाती है कि हाँ मतलब माफ़ी मांग लिया। तो उसके बाद में खिंच जाती है नायिका। अब खींचने के बाद में क्या होता है, खींचने के बाद में कहा नटत रीझत खिजत मिलत, मिलत मतलब क्या होता है, फिर फिर से नयन नयन मिलते हैं, फिर से दोनों लोग आँख मिलाते हैं, आँख में चोली खेलते हैं, नयनाचार होता है। तो उसके बाद में क्या होता है, मिलत, जब मिलत तो फिर खिलत, तो जैसे आंखें मिलती हैं फिर खिल जाते हैं, मतलब कि फिर खुशी हो जाते हैं, तो मिलत खिलत। फिर क्या होते हैं, लज्जात, फिर लज्जा से दोनों लोगों का जो है जो सर होता है झुक जाता है, मतलब एकदम से आंखें जो होती हैं भीगी पलकें, एक प्रकार से आंखें उनकी झुक जाती हैं। भीगी पलकें तो विदाई में होती हैं, लेकिन एक प्रकार से जो है वो आंखें आंखें एकदम से मतलब उनके झुका करके शर्मा जाते हैं दोनों लोग आपस में। इसी प्रकार से भरे भवन में करते हैं नैनन ही सो बात, नाना प्रकार की बातें उसी भरे भवन में सभी लोग सके संबंधी बैठे हैं, आंखों के आंखों के माध्यम से नाना प्रकार की बातें कर लेते हैं। तो ये समाज शक्ति ही है जो है किसकी, बिहारी की। ओके, ध्यान रखेंगे। सतसैया के दोहरे जो नावक के तीर, और देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर। आगे बढ़ते हैं, साठ नंबर प्रश्न देखिए, रामचरितमानस की रचना कब हुई? रामचरितमानस की रचना कब हुई? 1631 में हुई। संवत सोलह सौ, संवत सोलह सौ इकतीस विक्रमी में हुई है। और 1631 विक्रमी से जब सत्तावन हम घटा देंगे तो जो है 1574 मिलेगा आपका। और यही जो 1574 आपका मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो 1574 है इसी में जो है रचना इनकी जो है प्रारंभ हुई। कब हुई? ओके, तो ध्यान रखेंगे। और कुछ वर्ष तक चली रचना, ऐसा नहीं कि जो है एक शुरुआत हुई तुरंत खत्म हो गई। आगे देखते हैं, पर कारज देह को धारे फिरे परजन यथार्थ हवै दर्शे, पंक्ति के लेखक कौन है? तो पंक्ति के लेखक कौन है भैया? घनानंद है। किसके लेखक है इसको? कौन है? घनानंद है। ध्यान रखेंगे तो ऐसे आपसे प्रश्न पूछता है तो घनानंद इस पंक्ति के लेखक कौन है? ओके, चलें आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझ लेते हैं। अति सूदो स्नेह को मार्ग है जहाँ नेक सयानप बांक नहीं, पंक्ति में कौन सा छंद है? तो पंक्ति में कौन सा छंद है? अति सूदो स्नेह को मार्ग है जहाँ नेक रामायण मतलब सनायप बांक नहीं, पंक्ति कौन सा इसमें जो है क्या है पूछा गया, छंद है। तो सवैया छंद का प्रयोग किया गया, ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न आपका है मेरे पास, तो बिहारी किस संप्रदाय से संबंधित है? तो बिहारी राधा बल्लभ संप्रदाय के जो है क्या है, संप्रदाय से संबंधित है। आगे देखते हैं, विनय पात्रिका किस भाषा में रचित है? विनय पात्रिका भैया ब्रज भाषा में। आगे देखते हैं, सुजान शतक किसकी रचना है? जो है घनानंद। सुजान जो है वो घनानंद की क्या है, प्रेमिका है। तो भैया ये रचना कौन लिखेगा? तो जन्मसिद्ध अधिकार किसको है? मतलब जन्मसिद्ध नहीं, प्रकार से अधिकार किसको है लिखने का? घनानंद जी को ही है। आगे देखते हैं छाछठ नंबर, कविता करके तुलसी न लसे कविता लसी पर तुलसी की कला, मतलब कविता के कारण से तुलसी फेमस नहीं हुई हैं, क्योंकि कविता फेमस हुई है तुलसी जी के कारण से, कि तुलसी जी ने कविता को लिखा इसलिए कविता फेमस हो गई। यह पंक्ति जो है तुलसी के विषय में किसने लिखी है? तो किसने लिखी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखी है। ध्यान होगा आपको, यह अयोध्या सिंह उपाध्याय वही है जो आपने पवन दूतिका पढ़ा होगा, आपने प्रिय प्रवास नामक जो है इन्होंने महाकाव्य लिखा है। किसने? हरिऔध जी ने। उसमें पवन दूतिका एक आपने पढ़ा होगा इंटर में कि बैठी खिन्ना एक दिवस वे गेह में थी अकेली, आंखें आंसू दृग युगल से, से, से थे धरा को भिगोते, ठीक प्रातः वाली सुपवन आई इसी काल वातायनों से, ठीक इस प्रकार से, और क्या पुष्प सदगंध को ले, इसी प्रकार से बैठी, तो ये सारी चीज़ें हैं, तो उसको देख लेंगे जब हम इंटर में आपने पढ़ा होगा शायद, हालांकि आपके पाठ्यक्रम में संकलित नहीं है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। आगे देखते हैं सड़सठ नंबर प्रश्न, सिक्सटी सेवन, पद्मावत में सुआ या हीरामन तोता किसका प्रतीक है? सुआ काल होए लईगा प्यू, सुआ जो है एक तोता है और वह जो है गुरु का प्रतीक है। किसका प्रतीक है? ऑप्शन इसका डी करेक्ट है, गुरु का प्रतीक है। आगे देखिए अड़सठ नंबर प्रश्न है कि बिहारी सतसई नामक रचना किस कोटि में आती है? तो मुक्तक काव्य है। यह कैसा है? मुक्तक काव्य बिहारी सतसई है। मुक्तक काव्य मतलब कि किसी एक व्यक्ति पर, किसी एक व्यक्ति पर पूरा का पूरा इनका जो है यह ग्रंथ नहीं जो है आधारित है बिहारी सतसई। तो ये अलग अलग मुक्तक मतलब कि मतलब कि इधर उधर तमाम सारे अलग अलग से ज्ञान एकत्रित किया गया, कहीं से कि रामचंद्र जी के बारे में, कहीं से राम जी का जो है ज्ञान, कृष्ण जी का ज्ञान, मतलब सभी लोगों का ज्ञान इकट्ठा है। लेकिन जो प्रबंध काव्य होता है, प्रबंध काव्य में किसी एक मुद्दे पर चर्चा होती, किसी एक बात पर, किसी एक उद्देश्य के लिए, किसी एक नायक को जो है, जो है, जो है मुख्य पात्र में रखा जाता है, बाकी को गौण पात्र में। लेकिन इसमें कोई मुख्य पात्र नहीं होता, उसी को हम मुक्तक काव्य कहते हैं। और यहाँ पर एक जो है काव्य है प्रबंध काव्य, प्रबंध काव्य जो है रामचरितमानस क्या प्रबंध काव्य है, महाकाव्य रामचरितमानस भी है। ओके, आगे देखिए कन्हावत किसकी रचना है भैया? कन्हावत किसकी रचना? जायसी जी की रचना है। कौन? कन्हावत। अगला अपन देखते हैं सत्तर नंबर, छंदों का अजायब घर किसी का आता है? हमने बताया बार बार रामचंद्रिका को, क्योंकि छंद इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको देखने को मिल जाएंगे। आगे देखते हैं भैया तुलसीदास जी की अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर, तुलसीदास किस वाद से प्रभावित थे? तुलसीदास किस वाद से प्रभावित थे भैया? तुलसीदास जी आपके जो प्रभावित थे तुलसीदास जी, वह विशिष्टाद्वैतवाद से। किससे? विशिष्ट अद्वैतवाद से। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। अगला देखते हैं बहत्तर नंबर देखिएगा, तंत्री नाद कवित रस सरस राग रतिरंग पंक्ति किसकी है? किसकी है भैया? यह बिहारी जी की। किसकी है? बिहारी जी की है। कौन सी पंक्ति? तो तंत्री नाद कवित रस सरस राज रतिरंग, या जो है देखते हैं कहा तंत्र रिझत खिंचत मिलत खिलत रियात। देखिए कवित तंत्री नाद कवित रस सरस राग रतिरंग, मतलब यहाँ पर देखिए रस सरस राग रतिरंग अनुप्रास अलंकार। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। ओके, आप ध्यान रखेंगे। आगे देखिए भैया अगला तिहत्तर नंबर प्रश्न, तिहत्तर नंबर प्रश्न को देखिएगा, बड़े ध्यान से देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तुलसी को के हिंदी का जातीय कवि किसने कहा? तुलसी को हिंदी का जातीय कवि किसने कहा है? डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा हिंदी का जातीय कवि। अब ध्यान रखेंगे यहाँ पर हिंदी का जातीय कवि या नहीं है या नहीं, आप ध्यान रखेंगे कि जातीय कवि, तो तुलसीदास जी को जातीय कवि नहीं कहा गया, हिंदी का जातीय कवि, मतलब कि हिंदी इनके रोम रोम में बसी हुई है, हिंदी के जातीय कवि यहाँ हैं, ठीक, मतलब हिंदी जाति के कवि हैं, हिंदी जाति के कवि हैं, ना कि जो है जातीय कवि हैं, ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र वैश्य ये सब नहीं, हिंदी के जातीय कवि हैं। यह बात ध्यान रखेंगे। किसने कहा? डॉक्टर रामविलास शर्मा ने कहा है ये बात। ओके, आगे देखते हैं। अब कुछ लोग इससे ही तुलसीदास जी के ऊपर उंगली उठाते हैं कि जो है ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी, या ब्राह्मण के बारे में लिख दिया कि बंदव प्रथम महेश उचरना, तो ब्राह्मण के बारे में ज़्यादा बातें लिख दी तो ये ब्राह्मणवादी थे, ऐसा नहीं है। तुलसीदास जी जो है समन्वयकारी थे। अगर तुलसीदास जी समन्वयकारी ना होते तो हनुमान जी को जो है वह हरिजन क्यों बोलते? हरिजन जान प्रीति अति गाढ़ी सजल नैल पुल कावल बाड़ी। माता सीता जो कि मुख्य नायिका है रामचरितमानस की, वह मुख्य नायिका जब जानती है कि यह हरिजन है, भगवान जो है एक प्रकार से भगवान के जन है, पता चलेगा कि हाँ भगवान के जन है, ये नहीं पता कि बंदर, बंदर तुच्छ प्राणी होता है, बंदर को तुच्छ प्राणी माना जाता था पहले। हनुमान जी ने मतलब तो उसमें बताया कि क्या बताया कि प्रात लिए जो नाम हमारा तह दिन ताहि न मिले आहारा, कि जो मेरा नाम सुबह सुबह ले लगता होता उसका पूरा दिन बेकार जाता, उसको दिन भर खाना नहीं मिलता। और उस व्यक्ति को रामचंद्र जी ने अपना सेवक माना, दास माना और अपने हमें मतलब हमको अपने शरण में लिया, हमारे साथ जो है अपना टाइम स्पेंड कर रहे हैं, मतलब हमको अपना दास स्वीकार किया। तो विभीषण तुम राक्षस जाति को तुमको क्यों नहीं स्वीकार करेंगे? तो रामचंद्र जी तुलसीदास जी के जो नायक हैं वह तुलसीदास जी का स्वयं का प्रतिनिधित्व भी करते हैं, क्योंकि राम जो तुलसीदास जी की तुलसीदास जी ने लिखा रामचरितमानस में राम जी के बारे में, कहीं ना कहीं पे तुलसीदास जी के उसमें मंतव्य शामिल है, यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, आगे देखते हैं। तुलसीदास जी बहुत बड़े महात्मा थे, उन पर उंगली उठाना बहुत बड़ी मतलब एक प्रकार से आलोचना कह सकते हैं, वो आलोचना हो ही नहीं सकती। तुलसीदास जी की आलोचना दैट इज़ इम्पॉसिबल, संभव ही नहीं है। आगे देखिए, अगला है सूरदास कृत सूरसागर का उपजीव्य भागवत महा मतलब महा मतलब भागवत महापुराण कौन सा स्कंद है? सूरदास जी का जो कृत सूरसागर है वह जो है दसम स्कंद से लिया गया। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है जी, किससे? भागवत पुराण से। ओके, ध्यान रखें किससे? श्रीमद् भागवत महापुराण से। आगे देखते हैं, पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि भाषा बोल न जा नहीं जिनके कुल के दास, पंक्ति किसकी है? केशवदास की है। ठीक, केशवदास कौन है? कठिन काव्य के प्रेत, रट जाएगा ऐसे मैं बार बार बोलता रहता हूँ। ओके, अगला छिहत्तर नंबर घनानंद। घनानंद प्रेम के पीर के कवि। सुजान किनकी? वैश्या है इनकी, मतलब सुजान वैश्या से प्रेम करते थे। वियोग श्रृंगार के प्रणेता। आगे देखते हैं किसके दरबार में मुर्मिंसी थे? मोहम्मद शाह रंगीले के। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न सेवेंटी सेवन, इसमें रीति सिद्ध कवि कौन है? रीति सिद्ध कवि कौन है? बिहारी रीति सिद्ध कवि है, ध्यान रखेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं।
अठहत्तर नंबर, अधोलिखित में अष्टछाप के कवि नहीं है। अष्टछाप के कवि कौन नहीं? सुंदरदास जो नहीं है, कृष्णदास, सूरदास, नंददास हैं अष्टछाप के कवि। अष्टछाप का जो है संकलन किसने किया था? विट्ठलनाथ ने किया था। विट्ठलनाथ कौन है? वल्लभाचार्य के पुत्र हैं। वल्लभाचार्य कौन है? सूरदास जी के गुरु हैं। ध्यान रखेंगे, आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी नाइन नंबर देखिए प्रश्न, घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षित हुए थे? तो निम्बार्क संप्रदाय में, हमने बताया भी था, ऑप्शन इसका भी करेक्ट है। अगला, घनानंद की प्रिया का क्या नाम था? तो क्या नाम था? सुजान नाम था उनके प्रिया का नाम। अगला देखते हैं, जो कि क्या थी? एक वैश्या थी। आगे देखते हैं इक्यासी नंबर, बिहारी के काव्य का मुख्य रस क्या है? श्रृंगार है बिहारी के जो है काव्य का मुख्य रस। घनानंद के तो वियोग श्रृंगार है। आगे बिहारी किस राजा के दरबार में थे? महाराजा जयसिंह के दरबार में रहते थे बिहारी। ओके, ध्यान रखेंगे। गागर में सागर भरने का काम किसने किया? बिहारी। बिहारी कैसे कवि है? रीति सिद्ध कवि है। ओके, आगे देखते हैं, किस कवि ने गागर में सागर भरा है? देखिए प्रश्न पूछ लिया गया, तो किसने? बिहारी ने। यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए। सिक्सटी परसेंट मैं आशा मैं बता रहा हूँ, यहाँ से प्रश्न आपके बनेंगे और यहाँ से प्रश्न सिक्सटी परसेंट आपके करेक्ट होंगे। ध्यान रखिए, प्रश्न ऐसे पेपर में प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। अगर ऑब्जेक्टिव में पेपर होगा तो, अगर सब्जेक्टिव में होता तो इतनी बातें मैं आपके बारे आप आपको बता रहा हूँ, ये सारी बातें अगर आप ध्यान में रख लेते हैं तो आपको लिखने में कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। बस आपको तो एक बार पढ़ लीजिएगा, बाकी आप जो हमने सारी बातें बताई इनका मेंशन उसमें बीच बीच में कर देंगे, बहुत ज़्यादा नंबर मिलेगा आपको। अगला पर देखते हैं किस कवि ने गागर में सागर भरा है, तो बिहारी ने। अगला है चौरासी नंबर, शिवराज भूषण के रचयिता कौन है? तो भैया शिवराज भूषण, भूषण से पता चल रहा है भूषण है, ए ऑप्शन। आगे देखो भैया, अगला है पचासी नंबर प्रश्न कि सतसई किस कवि की रचना है? तो सतसई मतलब बिहारी सतसई किसकी है भैया? बिहारी जी की है एकमात्र रचना। आगे देखते हैं छियासी नंबर, तुलसीदास के समकालीन शासक या बादशाह कौन थे? तुलसीदास के समकालीन कौन थे? अकबर थे, ऑप्शन इसका एक करेक्ट है। अगला देखते हैं श्री रामचरित मानस में कितने कांड है? तो सात कांड है श्री रामचरित मानस में, ऑप्शन इसका भी करेक्ट है। सात कांड कौन कौन से हैं? बाल कांड है, अयोध्या कांड है, अरण्य कांड है। अरण्य कांड मतलब जंगल कांड। तो पूछेगा कि जंगल कांड के नाम से कौन सा कांड जाना आता, तो आपका जो है अरण्य कांड। ओके, अरण्य मतलब जंगल होता है। किष्किंधा कांड क्या है? किष्किंधा कांड जो है, किष्किंधा कांड में जो है किष्किंधा के बारे में वर्णन है, तो किष्किंधा कांड चौथा कांड है, चौथा कांड है। पांचवा कांड क्या है? सुंदर कांड। छठवां कांड क्या है? जो है आपका लंका कांड, इसको युद्ध कांड के नाम से जाना जाता है। और जो सातवां कांड क्या है आपका? सातवां कांड है मेरे प्यारे दोस्तों, आपके सा, सातवां कांड है, क्या कांड है सातवां कांड? सातवां कांड उत्तर कांड है, जो कि कलयुग से संबंधित, कलयुग की विषम परिस्थितियों के बारे में उसमें बताया गया है। तो आपसे कलयुग किससे संबंधित कांड पूछे तो आपका उत्तर कांड है, जंगल से संबंधित कांड पूछे तो आपका अरण्य कांड है। ओके, अगर आपसे जो है बाल का संबंध पूछे तो बाल कांड में, अयोध्या कांड में बाल लीला का वर्णन है। और इसके अंदर युद्ध कांड के नाम से लंका कांड जाना जाता है। सबसे अच्छा कांड, प्रचलित कांड, सबसे फेमस कांड सुंदर कांड है। हनुमान जी के बारे में सबसे ज़्यादा वर्णन किसके में है? सुंदर कांड में है। अतुलित बलधामम हेम शैलाभदेहम धनुजबन किसानम ज्ञानी नामा ग्रगण्यम सकल गुण निधानम बानराणाम धीसम रघुपति प्रिय भक्तम वातयातम नमामि। ठीक, आगे देखते हैं।
तुलसीदास के प्रमाणिक जो है ग्रंथों की रचना कितनी है? बारह ग्रंथ है तुलसीदास जी के। और इन बारह ग्रंथों की हमने एक वीडियो बनाई है सेपरेट रूप से, उसमें हमने दोहे के माध्यम से एक दोहा बनाया, उस दोहे में सभी रचनाओं को संकलित कर दिया तुलसीदास जी के। तो उस दोहे नामक वीडियो को देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। आगे देखते नवासी नंबर, तुलसीदास को समन्ववादी कवि कहा है। तो तुलसीदास को समन्ववादी कवि किसने कहा? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। आगे देखते तो भैया अगला है नब्बे नंबर प्रश्न आपका कि सूरदास में किस भाव की, मतलब सूरदास में किस भाव की भक्ति का निरूपण है? तो सखा भाव है। तुलसीदास जी में पूछे तो किसमें है? दास्य भाव का है। तुलसीदास जी को रामचंद्र जी, रामचंद्र जी मतलब तुलसीदास जी राम जी को अपना दास मानते, मतलब मतलब राम, रामचंद्र जी का दास मानते हैं अपने आप को। कौन? तुलसीदास जी। जबकि सखा मानते हैं कौन? तो सूरदास जी। किसका? कृष्ण का, कृष्ण जी का। ओके, सूरदास के कितने ग्रंथ हैं? सूरदास जी के तीन ग्रंथ हैं। ओके, ध्यान रखें, तीन ग्रंथ हैं प्रमाणित। आगे पद्मावती की माता का क्या नाम था? पद्मावती की माता क्या थी भैया? तो आपसे पूछेगा ना तो चंपावती नाम था, ना दुर्गावती, ना कलावती, कोई मतलब नहीं, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। अगला देखते हैं, ये प्रश्न पूरक प्रश्न पूछ लिया गया, इसका कोई मतलब नहीं है। आगे देखते हैं तिरानबे नंबर प्रश्न, नहीं पावस वही देश रा नहीं हेमंत बसंत पंक्ति में पावस का मतलब क्या होता है? पावस जो होती है एक प्रकार से ऋतु होती है जिसको वर्षा ऋतु कहते हैं हम, तो पावस ऋतु मतलब वर्षा ऋतु, ऑप्शन इसका जो है आपका सी करेक्ट है। ओके, ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं अगला है मौका हंसस की कोह रही पंक्ति किसकी है? जायसी की है। आगे देखते हैं बीजक किसकी कृति है? तो बीजक भैया किसकी कृति? पंचानवे नंबर प्रश्न देखिए, बीजक जो है आपकी कबीर की है। बीजक के तीन भाग होते हैं। बीजक के कौन है? साखी, दूसरा कौन सा? सखा सबद, तीसरा कौन सा? रमैनी। रमैनी, साखी और तीसरा क्या है आपका? शब्द। शब्द का मतलब होता है शब्द, साखी का मतलब होता है साक्षी, रमैनी का मतलब होता है रामायण। ओके, तुलसीदास मतलब बिहारी की, सॉरी उनकी रचना किसकी? कबीर की। ओके, आगे देखते हैं जायसी के गुरु को का क्या नाम था? तो जायसी के गुरु का नाम था सैयद अशरफ। ऑप्शन इसका डी करेक्ट है। सैयद अशरफ इनके गुरु का नाम था जायसी के। आगे देखिए अगले प्रश्नों की ओर हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्त, अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न सत्तानवे नंबर, पद्मावत में रत्नसेन किसका प्रतीक है? तो पद्मावत में जो रत्नसेन है वह किसका प्रतीक है? मन का प्रतीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है आपका क्या? नेक्स्ट प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों कि पद्मावत की भाषा कैसी है? क्या पद्मावत की भाषा है? तो पद्मावत की भाषा क्या है? अवधि है। पद्मावत की भाषा कैसी है? पद्मा, पद्मावत की भाषा क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? पद्मावत की भाषा क्या है? अवधि। कैसी अवधि? ठेठ अवधि। रामचरित की मानस की भाषा क्या है? अवधि है, लेकिन संस्कृतनिष्ठ अवधि है। ठीक, ध्यान रखेंगे, परिष्कृत अवधि है। आगे देखते हैं तत्सम शब्दावली का प्रयोग है। अगला है अगला, पद्मावत की भाषा कैसी है? अवधि। पद्मावत में क्या है? पद्मावत में क्या है भैया? खंड है। पद्मावत में क्या है? पद्मावत में आपका खंड है। लेकिन रामचरितमानस में क्या है? रामचरितमानस में आपका कांड है। ध्यान रखेंगे पद्मावत में क्या है? पद्मावत में आपका क्या है? खंड जो है क्या है? पद्मावत में आपका क्या है? खंड है। जबकि जो आपका रामचरितमानस है उसमें क्या है? कांड है। ओके, ध्यान रखेंगे। लास्ट प्रश्न आज का, कबीरदास के समकालीन थे। कबीरदास के समकालीन कौन थे? मतलब कबीरदास किसके समकालीन थे? और सिकंदर लोदी के समकालीन थे कौन? कबीरदास। ओके, ध्यान रखेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एक बार वीडियो को आप लोग लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को शेयर करिए सभी ग्रुप्स वगैरह में, ताकि इसी प्रकार से वीडियो मैं और बनाता रहूं और आपके समक्ष प्रस्तुत करता रहूं। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और एक बार ध्यान रखें कि वीडियो को शेयर करना नहीं भूलना है, और वीडियो में अगर इसी प्रकार से और वीडियो को देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार से वीडियो आपको मिलती रहेंगी। ओके, चलिए जय हिंद, जय भारत। कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो कैसी लगी आपको। जय हिंद जरूर लिखिएगा।